हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel tech seek pro पे। तो NIMI Official Question Paper की इस सीरीज़ में ये हमारा चौथा वीडियो है। इससे पहले तीन वीडियो में हमने फिटर फर्स्ट ईयर के सेट वन, सेट टू, सेट थ्री को डिस्कस किया था। आज के इस वीडियो में हम fitter 2nd Year के सेट फर्स्ट को डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपने पिछले वीडियोस को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से जा कर के देख सकते हैं। चैनल पे विजिट करके, पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने फ्रेंड के बीच शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे उन्हें भी इसका बेनिफिट मिल सके। जैसा कि आप सभी को पता है कि निम्मी के तरफ से ऑफिशियली पेपर जारी किए गए हैं और जो आपका सीबीटी होने वाला है नेक्स्ट मंथ में, तो मैक्सिमम चांसेस हैं कि जो आपका पेपर आएगा फाइनल सीबीटी का, वो इन्हीं तीन प्रैक्टिस सेट से मिलाकर यहाँ पर बनाया जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज की वीडियो में हम डिस्कस करते हैं fitter 2nd Year set 1 के बारे में। इसमें हम trade theory, workshop calculation, engineering drawing और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के टोटल यहाँ पर 75 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ठीक है, और उसके साथ साथ जो उसके चार ऑप्शन होंगे उसको भी क्लियर करेंगे और कोशिश किया जाएगा कि उससे रिलेटेड और जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो भी आपको बताया जाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा पूछा गया है, which special file is used for narrow work. कौन सी विशेष फाइल है जिसका प्रयोग, प्रयोग संकीर्ण कार्यों के लिए किया जाता है, मतलब पतले कार्यों के लिए जहां पर स्पेस थोड़ा कम होता है वहां पर किस फाइल का प्रयोग किया जाता है। Option pillar file, square file, dreadnought file या फिर स्विस पैटर्न फाइल। तो ये कौन सी फाइल होती है आपको क्लियर होना चाहिए, ये होती है पिलर फाइल। कौन सी फाइल होती है? पिलर फाइल होती है। बेसिकली ये एक सेफ एज फाइल होती है। ठीक है, इसके एक एज पर दांते नहीं कटे होते हैं, सेफ एज होती है। अगर बात की जाए इसके फेस पे डबल कट दांते पाए जाते हैं दोनों तरफ। ठीक है, और ये थिकनेस में मतलब जो इसकी चौड़ मोटाई होती है उसमें क्या होती है, हल्की सी टेपर होती है, जिससे कि ये जो नैरो वर्क होते हैं जहाँ पर जगह थोड़ा कम होता है वहाँ पर इसको ईजिली प्रयोग किया जा सके। अदर फाइल के बारे में बात की जाए, स्क्वायर फाइल तो आप सभी को पता है ये बेसिकली शेप के अनुसार फाइल होती है। इसका प्रयोग कहाँ करते हैं, तो जो आपका कोई स्क्वायर होल है या स्क्वायर आपका चैनल है तो वहाँ पर फाइलिंग करने के लिए इसका प्रयोग करेंगे। ड्रेड नॉट फाइल ये भी स्पेशल फाइल के अंतर्गत आती है। इसका प्रयोग बेसिकली मेटल वर्किंग या वुड वर्किंग के लिए किया जाता है, जहां पर आपको मतलब बहुत कम मात्रा में धातु को हटाना होता है वहां पर इसका प्रयोग किया जाता है। स्विस पैटर्न फाइल का बात, बात किया जाए तो बेसिकली जो स्विस पैटर्न फाइल होती है ये कहाँ पर प्रयोग की जाती है, तो ये भी बेसिकली फिनिशिंग के रूप में यूज की जाती है। जो डेडलीकेट वर्क होते हैं या इंटीरियर वर्क होते हैं, बहुत ही मतलब फिनिशिंग वाले कार्यों में इसका भी प्रयोग किया जाता है।
चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है what is the name of key. यहाँ पर एक की बनाई गई है और पूछा गया है इस की का नाम क्या है, ठीक है। तो आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक बेसिकली रेक्टेंगुलर शेप में की दिखाई गई है जिस पर दो होल्स होते हैं यहाँ पर स्क्रू को टाइट करने के लिए। तो इस की का नाम क्या है, तो इसे हम कहते हैं फीदर की। इसका नाम क्या है, तो इसका नाम है फीदर की। इस फीदर की का प्रयोग कहाँ किया जाता है, तो बेसिकली इसका प्रयोग किया जाता है यूनिडायरेक्शनल टॉर्क के लिए। जब दोनों दिशाओं में हमारा टॉर्क ट्रांसमिट करना होता है तो वहाँ पर इसका प्रयोग, फीदर की का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ये फीदर की बात की जाए तो ये एक प्रकार की शंख की ही होती है। शंख की क्या होती है, तो शंख की बेसिकली ये एक ऐसी की होती है जिसको फिट करने के लिए बेसिकली शाफ्ट और हब दोनों में खांचा काटा जाता है, ठीक है। और इसी अगर बात की जाए वहीं पर सैडल की की, तो सैडल की को फिट करने के लिए दोनों में खांचा नहीं कटा होता है। इसे फिट करने के लिए केवल हब में खांचा काटा जाता है, शाफ्ट पर खांचा नहीं काटते। हल्का सा वहाँ पर हम क्या करते हैं, फाइलिंग करके हल्का सा स्मूथ करके वहाँ पर हम सैडल की को फिट कर देते हैं, ठीक है। फ्लैट सैडल की, हालो सैडल की, ये दो डिफरेंट टाइप ऑफ की होती हैं। सैडल की के अंतर्गत जो फ्लैट सैडल की होती है इसका प्रयोग बेसिकली लाइट कार्यों के लिए, हल्के कार्यों के लिए किया जाता है, ठीक है। और ये आपकी जो हालो सैडल की होती है बेसिकली इस पे वन इस टू हंड्रेड का टेपर होता है, ये कीबे में ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग की जाती है, ठीक है। तो इसको पकड़ने के लिए यहाँ पर फ्रैक्शन घर्षण वाला मैकेनिज्म काम करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the purpose of key. की को यूज करने का मेन पर्पज क्या है, कि क्यों प्रयोग की जाती है, तो आप सभी को पता है शाफ्ट हो गया, हब हो गया, पुली हो गया, तो उनको बेसिकली आपस में कनेक्ट करके पावर को ट्रांसमिट करने के लिए और उनके बीच जो रिलेटिव मोशन होती है उसको रोकने के लिए भी बेसिकली इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, टू ट्रांसमिट टार्क। टार्क को ट्रांसमिट करने के लिए, मतलब पावर को ट्रांसमिट करने के लिए, और उनके बीच में कहीं ना कहीं जो रिलेटिव मोशन होती है उसको भी रोटरी मोशन को यह क्या करता है, रोकता भी है, ठीक है। बेसिकली की माइल्ड स्टील या फिर रॉट आयरन की बनाई जाती है। जो इसका साइज होता है वो शाफ्ट के अनुसार बेसिकली यहाँ पर, अ, डिजाइन किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर बेसिकली दो चीज़ आता है, एक होता है शाफ्ट, एक होता है हब। तो कई बार आपसे मैं पूछा जा सकता है कि जो शाफ्ट पर की को फिट करने के लिए खांचा काटा जाता है वो किस मशीन पर काटा जाता है, तो मिलिंग मशीन पर काटा जाता है जिसे हम की सीट कहते हैं। और हब में की को फिट करने के लिए जो खांचा काटा जाता है उसे हम कीबे कहते हैं और इस स्लॉटिंग मशीन पे काटा जाता है। तो ये दो चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। क्या ध्यान रखना है कि शाफ्ट में जब की को फिट करते हैं तो जो खांचा होता है स्लॉट उसे की सीट कहते हैं, मिलिंग मशीन पर उसको हम काटते हैं। और हब में जो खांचा कटा होता है की को फिट करने के लिए उसे की बे कहा जाता है और स्लॉटिंग मशीन पर उसको काटा जाता है। Next question, what is the taper ratio of jib head key. आप सभी को पता है जो जिब हेड की होती है, ठीक है, उस पर एक हेड बना होता है, तो वहां पर पूछ रहा है उसका हेड का टेपर क्या होता है, ठीक है, उसके हेड पर टेपर कितना होता है, तो कितना होता है वन इस टू हंड्रेड का यहाँ पर जिब हेड की पर टेपर पाया जाता है। जिब हेड की का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो बेसिकली इस पर हेड बना होने के कारण इसको हम आसानी से निकाल सकते हैं, लगा सकते हैं। तो इसका प्रयोग बेसिकली हम वहाँ करते हैं जहाँ पर हमें अधिक पावर को ट्रांसमिट करना होता है, अधिक टार्क को ट्रांसमिट करना होता है और स्पीड काफ़ी अधिक होती है, तो वहाँ पर जिब हेड की का प्रयोग किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the advantage of wing nut? Wing nut का यूज क्या होता है, मतलब उसका मुख्य उपयोग क्या होता है, उसका लाभ क्या होता है? तो आप सभी को पता है, आपने हेक्सा फ्रेम देखा होगा, हैंड वाइज देखी होगी, तो वहाँ पर जिस नट का हम प्रयोग करते हैं अपना विंग नट होता है। तो इससे उसका बेसिकली उसका लाभ क्या होता है, तो उसको हम हाथ से ही क्या कर सकते हैं, ओपन क्लोज कर सकते हैं, क्विकली ओपन क्लोज कर सकते हैं। उसके लिए हमें किसी रिंच वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि it can be loosen and tighten without wrench. इसको हम लूज कर सकते हैं या टाइट कर सकते हैं बिना किसी रिंच के, इसके लिए हमें किसी रिंच की ज़रूरत नहीं पड़ती है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What which key is useful for fitting on tapered shaft? Basically जो टेपर शाफ्ट होती हैं वहां पर किस की को फिट किया जाता है, कौन से की का उपयोग किया जाता है टेपर शाफ्ट पे फिट करने के लिए? ऑप्शन है फीदर की, जिब हेड की, वुडरफ की या फिर फ्लैट सैडल की। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वुडरफ की। क्या इसका उत्तर हो जाएगा? वुडरफ की। अब वुडरफ की कई, कई बार आपसे यहाँ पर शेप पूछा जाता है, तो बेसिकली ये सेमी सर्कुलर शेप में पाई जाती है, ठीक है। जिब हेड की किस शेप में होती है? सेमी सर्कुलर शेप में जिब हेड की होती है। और प्रयोग कहाँ करते हैं? टेपर शाफ्ट पर बेसिकली इसका प्रयोग किया जाता है और लाइट टॉर्क को ट्रांसमिट करने के लिए, ठीक है। कई बार आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि किस की का प्रयोग लाइट टॉर्क ट्रांसमिट करने के लिए किया जाता है हल्के कार्यों के लिए, तो कौन सी की होती है? वुडरफ की होती है। फ्लैट सैडल की, जिब हेड की, फीदर की, इसका उपयोग हमने ऊपर डिस्कस कर लिया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the file for lock repair and filing hard notches in key? कौन सी ऐसी मतलब आपकी फाइल होती है जिसका प्रयोग ताले की मरम्मत और चाबियों में हार्ड नॉच की फाइलिंग करने के लिए उपयोग किया जाता है? आपके सामने ऑप्शन है pillar file, flexible file, warding file या फिर स्विस पैटर्न फाइल। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वार्डिंग फाइल। वार्डिंग फाइल का बेसिकली हम प्रयोग करते हैं लॉक या ताले की रिपेयरिंग के लिए, या अभी जो की में जो कुछ उसमें नॉचेस होते हैं उस नॉचेस को फाइल करने के लिए, हटाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? वार्डिंग फाइल का प्रयोग किया जाता है। बाकी पिलर फाइल हमने पहले क्वेश्चन में डिस्कस किया था, ठीक है, कि नैरो वर्क के लिए सुटेबल होती है। फ्लेक्सिबल फाइल बेसिकली ये फ्लेक्सिबल शाफ्ट के द्वारा ऑपरेट की जाती है। स्विस पैटर्न फाइल, इसको भी हमने डिस्कस किया था कि डेलिकेट इंट्रिकेट वर्क में प्रयोग की जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको एक स्क्रू दिखाया गया, बताना है कि इस स्क्रू का नाम क्या है, ये कौन सा स्क्रू आपको यहाँ पर दिखाया गया है। तो बेसिकली इस स्क्रू का क्या नाम है? ड्राइव स्क्रू। क्या नाम है इसका?
ड्राइव स्क्रू बेसिकली ये जहाँ पर ड्रिल होल किए होते हैं डायरेक्टली हैमर के द्वारा इसको हैमरिंग करके फिट कर दिया जाता है ड्राइव स्क्रू को, ठीक है। सेल्फ टैपिंग मीन्स खुद से सेल्फ टैपिंग हो गया, थ्रेड कटिंग हो गया, तो खुद से थ्रेड क्या करती है, फॉर्म करती है। इसको फिट करने के लिए थ्रेड काटने की ज़रूरत नहीं होती है। Next, what is the name of screwdriver. यहाँ पर आपको एक स्क्रू ड्राइवर दिखाया गया है, आपको बताना है कि इस स्क्रू ड्राइवर का नाम क्या है, ठीक है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, देख पा रहे हैं कि यहाँ पर थोड़ा सा इसका इंड इधर ऑफसेट कर दिया गया है, इसके भी इंड को ऊपर की तरफ ऑफसेट कर दिया गया है, तो इसलिए इसका नाम क्या हो जाता है, ऑफसेट स्क्रू ड्राइवर। क्या इसका नाम है, ऑफसेट स्क्रू ड्राइवर। जहां पर हम नॉर्मल स्क्रू ड्राइवर से ओपन क्लोज नहीं कर पाते हैं वहां पर इसका प्रयोग करते हैं, ऑफसेट स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग करते हैं, ये थोड़ा ज़्यादा टार्क हम अप्लाई कर सकते हैं। फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर बेसिकली जो इसका हेड होता है ये फिलिप मतलब इसका जो हेड होता है फिलिप्स के शेप में बना होता है, कई सारे मतलब कुछ इस प्रकार से वहाँ पर उसके फिलिप्स के शेप में बने होते हैं। तो बोल्ट मतलब स्क्रू पर भी ऐसा होता है और स्क्रू ड्राइवर पर भी ऐसी ही शेप आपकी बनी होती है, स्टार शेप तो होता है बेसिकली आपका Phillips screwdriver. Standard screwdriver आप सभी को पता है। Heavy duty screwdriver basically आपके कारपेंटर शॉप वगैरह में प्रयोग किए जाते हैं heavy screwdriver. Next question, what is the name of locking device. यहाँ पर एक आपको लॉकिंग डिवाइस दिखाई गई है, इसका नाम क्या है, तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि आपको यहाँ पर एक वाशर दिखाया गया है। तो वाशर किस शेप में है, बेसिकली स्प्रिंग शेप में है, डबल मतलब सिंगल हेलिकल हो सकता है, डबल हेलिकल हो सकता है। तो कौन सा बेसिकली वाशर यहाँ पर दिखाया गया है, यह है आपका स्प्रिंग वाशर। कौन सा वाशर है, स्प्रिंग वाशर। इसका प्रयोग बेसिकली कहाँ किया जाता है स्प्रिंग वाशर का, तो जहाँ पर कंपन ज़्यादा होता है, अधिक झटके होते हैं, तो वहाँ पर बेसिकली इस स्प्रिंग वाशर का प्रयोग किया जाता है नट और बोल्ट में बेसिकली उसको असेंबली को लॉक करने के लिए। अब स्प्रिंग में क्या होता है, ये हेलिकल शेप में होती है तो ये क्या कर सकती है, झटकों को सहन कर सकती है, कंपन को सहन कर सकती है और आसानी से लूज नहीं होने देती है, ठीक है। टैब वाशर का भी कई बार आपसे यहाँ पर एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि टैब वाशर का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो बेसिकली इसका प्रयोग नट को लॉक करने के लिए किया जाता है, प्लेट के एज के सहारे नट को लॉक करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which file is used for finishing sharp corner. तो लगभग अपने सभी सेट में ये क्वेश्चन आया ही आया है। किसका ऑप्शन, बैरेट फाइल का, ठीक है। तो ये कई बार ऑप्शन में आपके आ चुका है, हमने डिस्कस भी किया है कि जहां पर भी शार्प कॉर्नर होते हैं उसको फिनिशिंग करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, बैरेट फाइल का प्रयोग किया जाता है। पिलर फाइल आपका पहले ही बचा बता चुके हैं। जो रिफलर फाइल है ये भी आपकी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट फाइल है, तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो डाई सिंकिंग हो गया, इनग्रेविंग हो गया, सिल्वर स्मिथी हो गया, उसमें रिफलर फाइल का प्रयोग किया जाता है।
वार्डिंग फाइल, ये भी आप सभी को पता होना चाहिए। वार्डिंग फाइल कहाँ लॉक रिपेयर में प्रयोग किया जाता है, ऊपर ही क्वेश्चन इसका भी आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर एक आपको फाइल दिखाई गई है, इसका नाम बताना है कि ये कौन सी फाइल यहाँ पर दिखाई गई है। तो इस फाइल को देख के ही आप लोग समझ सकते हैं कौन सी फाइल है। ये ऑटोमोबाइल के साफ्ट मतलब ऑटोमोबाइल की जो बॉडीज़ होती हैं, टिंकरिंग के बाद उसको यहाँ पर फाइलिंग करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो ये कौन सी फाइल है आपकी, तो ये हो जाएगी टिंकर फाइल। कौन सी फाइल है, टिंकर फाइल। टिंकर फाइल का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो इस टिंकर फाइल का प्रयोग किया जाता है जो ऑटोमोबाइल की बॉडी होती है उसको फिनिश करने के लिए आफ्टर टिंकरिंग, ठीक है। बाकी जो आपकी फाइलें हैं जैसे क्रॉसिंग फाइल हो गई, तो इस क्रॉसिंग फाइल को दूसरा नाम पूछा जाता है फिश बैक फाइल। हाफ राउंड के फाइल की जगह इसको हम प्रयोग कर सकते हैं। स्विस पैटर्न फाइल आपकी डेलिकेट वर्क के लिए, ड्रेड नॉट फाइल बेसिकली आपका बहुत कम मात्रा में मटेरियल हटाने के लिए मेटल वर्किंग या फिर वुड वर्किंग या फिर प्लास्टिक के कार्यों में। नेक्स्ट यहाँ पर आपको एक और फाइल दिखाई गई है, इस फाइल का भी आपसे नाम पूछा गया है कि ये कौन सी फाइल है। तो ये कौन सी फाइल है, तो ये बेसिकली अपनी वार्डिंग फाइल है, जिसका प्रयोग हम कहाँ करते हैं, लॉक के रिपेयर के लिए इसका प्रयोग करते हैं वार्डिंग फाइल का। Next question, why square head screw are provided with the collar. तो जो स्क्वायर हेड स्क्रू होते हैं उसमें कॉलर क्यों प्रदान किया जाता है, तो बेसिकली कॉलर का यूज क्या होता है, तो वो जिस भी सरफेस पे हम कार्य कर रहे होते हैं उस पर जो भी आपका हम नट को टाइट करते हैं, स्क्रू को टाइट करते हैं, जो फोर्स लगाते हैं उस फोर्स से क्या करता है, उस सरफेस को प्रोटेक्ट करता है, उसकी रक्षा करता है, डैमेज नहीं होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोटेक्ट वर्क सरफेस। जिस भी हम सतह पर कार्य करते हैं तो उस कार्य की सतह को सुरक्षित रखने के लिए वहाँ पर बेसिकली जो स्क्वायर हेड स्क्रू होते हैं उसमें कॉलर प्रदान की जाती है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर एक और स्क्रू आपको फिगर में दिखाया गया है, पूछा गया है यह कौन सा स्क्रू है, तो इसका क्या नाम है, तो इसका नाम है ग्रब स्क्रू। इसे क्या कहते हैं, तो इसे ग्रब स्क्रू के नाम से जाना जाता है। जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है इसका उत्तर हो जाएगा ग्रब स्क्रू। बेसिकली देख पा रहे हैं यहाँ पर ये आपका शाफ्ट है, इसमें क्या है, ये होल है और इसमें आसानी से इसको हम फिट कर सकते हैं। इसके अंदर जो यहाँ पर आपका शाफ्ट फिट किया जाएगा उसको ये क्या करेगा, प्रॉपर क्लैंप कर लेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर एक आपको नट दिखाया गया है और पूछ रहा है ये कौन सा नट है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। दो नट पूछे जाते हैं, एक कैसल नट पूछा जाता है और एक स्लॉटेड नट पूछा जाता है। तो दोनों में बहुत ही माइनर अंतर होता है। जैसे कि इस क्वेश्चन का उत्तर हो जाएगा कैसल नट। कैसल नट क्या होता है, बेसिकली ये हेक्सागोनल नट ही होता है, इसके ऊपर एक स्क्वायर, यहाँ पर आप सॉरी इसके ऊपर एक देख रहे हैं सर्कुलर, यहाँ पर एक शेप है और जो ऊपर वाली उभार वाली सरफेस है उसमें स्लॉट कटे होते हैं, ठीक है, इसमें स्लॉट कटे हैं पिन को फिट करने के लिए। इसके विपरीत अगर जो आपका जो दूसरा वाला पूछा जाए जो स्लॉटेड नट होता है, स्लॉटेड नट क्या होता है, ऊपर वाला भाग इसमें नहीं होता है, नट में ही स्लॉट कर दिया जाता है, ठीक है, उसके नट में ही स्लॉट काट दिया जाता है तो उसे स्लॉटेड नट के नाम से जानते हैं। और कैसल नट में क्या होता है, इसके ऊपरी वाले भाग पे हम क्या करते हैं, यहाँ पर आपके स्लॉट को काटते हैं, जिसमें कि स्प्लिट पिन को फिक्स करके इस नट को लॉट किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर एक आपको स्क्रू दिखाया गया, पूछा गया है यह कौन सा ही स्क्रू है, तो बेसिकली ये कौन सा ही स्क्रू है, तो हेक्सागोनल कैप हेड स्क्रू हो जाएगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, hexagonal socket head cap screw. क्या करेक्ट आंसर है, hexagonal socket head cap screw. जैसे कि अंदर यहाँ पर स्ट्रक्चर देख पा रहे होंगे किस शेप में बना है, हेक्सागोनल शेप में बना है, तो इसीलिए इसका नाम hexagonal socket cap head screw होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए अठारह number, what is the file that is in rectangular section and parallel in width with one safe edge. कौन सी वो फाइल है जिसका एक एज सेफ एज होता है और चौड़ाई में आयताकार होती है और समानांतर होती है। तो बेसिकली ये कौन सी फाइल है, तो इस फाइल का नाम होता है पिलर फाइल। जैसा कि पहले वाले क्वेश्चन में ही हमने आपको बताया था कि जो पिलर फाइल होती है सेफ एज होती है, डबल कट दांते उसके कटे होते हैं, ठीक है, और ये थिकनेस में क्या होती है, टेपर होती है, लेकिन जो इसकी विड्थ चौड़ाई होती है, चौड़ाई में क्या होती है, पैरेलल होती है। और थिकनेस में बात किया जाएगा तो थिकनेस में क्या होती है, टेपर होती है। प्रयोग कहाँ करते हैं, तो नैरो वर्क के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर एक और फाइल आपको दिखाई गई है, बताना है ये कौन सी फाइल है। तो इस फाइल का नाम है स्विस पैटर्न फाइल। ये कौन सी फाइल यहाँ पर दिखाई गई है फिगर में, तो ये दिखाई गई है स्विस पैटर्न फाइल। इसको पहचानने के लिए बहुत ही आसान तरीका, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपको जो स्ट्रक्चर बनाया गया है, ठीक है, तो ये डेलिकेट इंट्रिकेट वर्क के लिए प्रयोग की जाती है, ठीक है। तो इस पैटर्न से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कौन सी फाइल है, स्विस पैटर्न फाइल है, इससे आप उसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। What is the name of gauge. यहाँ पर आपको एक गेज दिखाया गया है, पूछा गया है यह कौन सा गेज है। तो बेसिकली गो नो गो दोनों क्या है, अलग अलग एंड पर हैं, तो ये क्या हो जाएगा आपका स्नैप गेज हो जाएगा। कौन सा गेज हो जाएगा, स्नैप गेज हो जाएगा। अगर यही गो और नो गो दोनों एक ही एंड पर हो जाते हैं तो क्या हो जाता, प्रोग्रेसिव प्लग गेज हो जाता, ठीक है। डबल एंडेड प्लग गेज क्या हो जाएगा, डबल एंडेड प्लग गेज मतलब वो बेसिकली होल को चेक करेगा। जो प्लग गेज होगा आपका, तो प्लग गेज बेसिकली आपका कुछ इस शेप में होगा, ठीक है, कुछ इस प्रकार के शेप में यहाँ पर आपका प्लग गेज पाया जाएगा। एक सिरे पर गो होगा, एक पे नो गो होगा, ठीक है। टेपर गेज मतलब वो आपका थोड़ा सा उसकी क्या होगी, एक साइड थोड़ी सी टेपर में होगी, कुछ इस प्रकार से, तो वो टेपर गेज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which file with sharp and parallel teeth used on soft and non metallic material. नरम और गैर धातु मतलब जो नॉन मेटल है उस पर इस्तेमाल किए जाने वाले तेज समानांतर दांतों की कौन सी फाइल होती है, तो कौन सी होती है, ड्रेड नॉट फाइल होती है, ठीक है। इस फाइल का नाम क्या है, ड्रेड नॉट फाइल है, इसका प्रयोग कहाँ करते हैं? तो इसका प्रयोग बेसिकली आपका कोई भी मेटल है, सॉफ्ट मेटल है उस पर है, या कोई लकड़ी का सामान है उस पर, या कोई प्लास्टिक है उस पर फिनिशिंग करने के लिए बहुत ही कम मात्रा में धातु को हटाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। बेसिकली फिनिशिंग कह लीजिए, फिनिशिंग के लिए इसका प्रयोग करते हैं। Next question, which file is used for precise precise and intricate work. तो कौन सी फाइल है जिसका प्रयोग सटीक और जटिल कार्यों के लिए, ठीक है, precise and intricate work, sorry for pronunciation, which file is used for precise and intricate work. कौन सी फाइल है जो कि सटीक और जटिल कार्यों के लिए प्रयोग की जाती है? तो कौन सी फाइल है, बार बार हम आपको शुरुआत से ही बताते आ रहे हैं कौन सी फाइल होती है, स्विस पैटर्न फाइल होती है। तो स्विस पैटर्न फाइल का प्रयोग जटिल कार्यों के लिए और प्रिसाइज वर्क के लिए प्रयोग किया जाता है। Next question, which material is used to clean slip gauge. Slip gauge को क्लीन करने के लिए किस मटेरियल का प्रयोग किया जाता है? आप सभी को पता है, जब हम स्लिप गेज को यूज करना चाहते, यूज करने से पहले मान लीजिए उस पर जो भी आपका पदार्थ लगा हुआ चुकी है, जब हम स्लिप गेज को यूज करने के बाद रखते हैं, पेट्रोलियम जेली लगाकर रखते हैं जिससे उसको रस्ट से बचाया जा सके, तो रीयूज करने से पहले उसको हम क्लीन करते हैं। और क्लीन करने के लिए बेसिकली पूछ रहे हैं यहाँ पर किस मटेरियल का प्रयोग किया जाता है, तो यह होता है आपका कार्बन टेट्राक्लोराइड, ठीक है। कार्बन टेट्राक्लोराइड में हम क्या करते हैं, इसको क्लीन करते हैं, ठीक है। यूज करने के बाद, यूज करने से पहले कार्बन टेट्राक्लोराइड से इसे क्लीन किया जाता है, ठीक है। और यूज करने के बाद रस्ट से बचाने के लिए पेट्रोलियम जेली लगाकर हम उसको रख देते हैं, ठीक। नेक्स्ट यहाँ पर which material is to wash off the lapping plate after charging. Charging का मतलब है कि जो आपकी लैपिंग प्लेट है इस पर एब्रेसिव ग्रेन जो कि कटिंग का काम करते हैं उसको फिक्स करना। तो एब्रेसिव ग्रेन को यहाँ पर इम्बेड करना या फिक्स करना, जिसे हम चार्जिंग कहते हैं। इसके बाद इस लैपिंग प्लेट को धोने के लिए, क्लीन करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर केरोसिन, मिट्टी के तेल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और लैपिंग क्या होती है, आपकी जो एक्सटर्नल सरफेस होती है उसको फाइनल फिनिश करने के लिए, ठीक है, बेसिकली इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर option, which material is, sorry next question, which material is use to protect slip gauge from rust. तो स्लिप गेज को रस्ट से, जंग से बचाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो ऊपर ही क्वेश्चन में हमने बताया था कि यूज करने के बाद पेट्रोलियम जेली लगाकर इसको रखते हैं जिससे कि इसको जंग लगने से बचाया जा सके, ठीक। Next question, which is the abrasive used for lapping soft steel and non ferrous material. तो बेसिकली यहाँ पर लैपिंग की बात की गई है, तो लैपिंग में आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, जो हार्ड एब्रेसिव होते हैं उसका प्रयोग हार्ड मेटल के लिए प्रयोग करते हैं, सॉफ्ट एब्रेसिव होते हैं तो उसका प्रयोग सॉफ्ट मेटल के लिए किया जाता है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि नरम स्टील मतलब सॉफ्ट स्टील और नॉन फेरस मेटल के लिए किसका प्रयोग किया जाएगा, तो फ्यूज्ड एलुमिना का प्रयोग किया जाएगा। क्योंकि एल्युमिनियम के जो एब्रेसिव ग्रेन होते हैं सॉफ्ट होते हैं, इसलिए इसका प्रयोग सॉफ्ट स्टील और नॉन फेरस मेटल के लिए करते हैं। यहीं पर अगर पूछा जाए कि सिलिकॉन कार्बाइड का प्रयोग कहाँ करेंगे, तो इसका प्रयोग बेसिकली हार्ड मटेरियल के लिए करेंगे, जैसे कास्ट स्टील हो गया, टूल्ड स्टील हो गया, तो इसके लिए प्रयोग किया जाएगा सिलिकॉन कार्बाइड का। डायमंड का प्रयोग कहाँ करेंगे, तो डायमंड का प्रयोग किया जाता है टंगस्टन कार्बाइड की लैपिंग के लिए, चूंकि ये सबसे हार्डेस्ट मटेरियल होता है डायमंड, सबसे हार्डेस्ट इसके एब्रेसिव होते हैं, तो इसका प्रयोग टंगस्टन कार्बाइड की लैपिंग के लिए किया जाता है। बोरान कार्बाइड का पूछा जाए तो काफ़ी फिनिशिंग, काफ़ी मतलब प्रिसाइज वर्क करता है ये, तो इसका प्रयोग जो गेजेस होते हैं, डाइस होती हैं, तो गेज और डाई की लैपिंग के लिए बोरान कार्बाइड का प्रयोग किया जाता है। ये काफ़ी महंगा होता है, एक्सपेंसिव होता है। What is the instrument used in measuring external diameter. यहाँ पर आपको एक्सटर्नल डायमीटर मेजर करते हुए दिखाया गया है, तो पूछा गया है ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जिसका हम यूज कर रहे हैं। तो बेसिकली क्या हो जाएगा, pair of slip gauge, sorry pair of special jaws by using slip gauge. तो यहाँ पर कैसे, यहाँ पर बेसिकली इधर एक स्लिप गेज है और इधर एक स्लिप गेज है, इन दोनों स्लिप गेज को हम यहाँ पर एक होल्डर में होल्ड करके क्या कर रहे हैं, इस शाफ्ट का डायमीटर को मेजर कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, pair of special jaws by using slip gauges, ठीक है, स्लिप गेजेस। अब यहाँ पर एक मिनट आप ध्यान से देखेंगे कि स्लिप गेज कहाँ पर फिट है, ठीक है। तो ये आपका जॉस हो गया, ये जॉस हो गया, इसके बीच में यहाँ पर, ठीक है, इसके बीच में ये जो आपकी एक स्लिप गेज हो गई, दो स्लिप गेज हो गई, तीन स्लिप गेज हो गई। अब ये जो तीनों स्लिप गेज को मिलाकर जो साइज आएगा वही क्या हो जाएगा, इस शाफ्ट का डायमीटर हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों जॉस के बीच में यहाँ पर स्लिप गेज को होल्ड किया गया है, ठीक है। अब जितना यहाँ स्लिप गेज का साइज होगा वही इस शाफ्ट का क्या हो जाएगा, डायमीटर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the part mark as X in internal lapping tool. यहाँ पर बेसिकली आपको लैपिंग टूल दिखाया गया है, लैपिंग टूल में एक्स से मार्क किया गया। एक्स से क्या है, जो यहाँ पर आपका कटिंग वाला स्पेस दिख रहा है ना थोड़ा सा, इसी को एक्स से मार्क किया गया है। तो ये क्या है, ये बेसिकली स्लिट है। स्लिट का काम क्या होता है, तो इसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं, इसके साइज को एडजस्ट कर सकते हैं। लैप को बेसिकली एक एडजस्टेबल लैप है, इसके साइज को थोड़ा कम ज़्यादा किया जा सकता है। यहाँ पर आप नट देख पा रहे होंगे, इसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं, इसके साइज को थोड़ा एडजस्ट कर सकते हैं स्लिट की सहायता से। What is the purpose of slit provided in the lapping tool. यहाँ पर आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन ही यही पूछ लिया गया है। क्या पूछ लिया गया है, तो एडजस्ट द स्लीव, मतलब यहाँ पर सॉरी एडजस्ट द स्लीव नहीं, फॉर एक्सपेंशन। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, फॉर एक्सपेंशन। यहाँ पर स्लिट का प्रयोग क्यों करेंगे, तो हम स्लिट का प्रयोग करेंगे उसको एक्सपेंड करने के लिए, उसके साइज को थोड़ा सा बढ़ाने के लिए स्लिट का प्रयोग किया जाएगा।
Next question, what is the name of operation. यहाँ पर एक ऑपरेशन करता हुआ आपको दिखाया गया। बेसिकली आपका फोर्जा चक है, फोर्जा चक है, थ्रीजा है, बेसिकली फोर्जा चक दिख रहा है, फोर्जा चक है ये आपका। इसमें एक शाफ्ट को होल्ड किया गया है और शाफ्ट को यहाँ पर रन कर रहे हैं, ठीक है। अब शाफ्ट पे क्या करें, इसकी जो एक्सटर्नल सरफेस है उसको लैपिंग किया जा रहा है। उसको क्या कर रहे हैं हम, लैपिंग कर रहे हैं, लैपिंग कंपाउंड के द्वारा। तो बेसिकली इस पूरे प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं लैपिंग लार्ज डायमीटर। बेसिकली जो बड़ा डायमीटर है उसको लैपिंग करते हुए यहाँ पर दिखाया गया है। अब क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बड़े डायमीटर के लिए जो लैप बनाए जाते हैं किस मटेरियल के बनाए जाते हैं, तो बेसिकली ये कास्ट आयरन के बनाए जाते हैं। छोटे डायमीटर के जो लैप होते हैं आपके कॉपर वगैरह के बनाए जाते हैं, ठीक है। और बड़े डायमीटर के लिए लैप कास्ट आयरन के बनाए जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, what type of abrasive are used in honing cast iron and non ferrous material. तो ऊपर हमने क्या डिस्कस किया था, लैपिंग में हमने डिस्कस किया था कि सॉफ्ट मेटल के लिए सॉफ्ट एब्रेसिव, हार्ड मेटल के लिए हार्ड एब्रेसिव। होनिंग में इसका क्या होता है, जस्ट अपोजिट होता है। होनिंग में अगर आपका मेटल हार्ड है तो एब्रेसिव ग्रेन सॉफ्ट यूज करेंगे, और अगर आपका मेटल सॉफ्ट है तो एब्रेसिव ग्रेन हार्ड यूज करेंगे। तो यहाँ पर क्या दिया गया है आपको, कास्ट आयरन दिया गया है और अलौह धातु मतलब नॉन फेरस मेटल दिया गया है। तो नॉन फेरस जो मेटल होते हैं बेसिकली सॉफ्ट होती हैं, तो इसलिए इसमें किसका प्रयोग करेंगे, हार्ड एब्रेसिव ग्रेन। हार्ड कौन सा होता है, सिलिकॉन कार्बाइड के ग्रेन हार्ड होते हैं, तो इसका प्रयोग किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप चार्ट से देख सकते हैं कि जो एल्युमिनियम ऑक्साइड है इसका प्रयोग किसके लिए करते हैं, तो स्टील की होनिंग के लिए करते हैं। सिलिकॉन कार्बाइड का प्रयोग कास्ट आयरन हो गया या नॉन फेरस मेटल हो गया, इसकी होनिंग के लिए करेंगे। डायमंड का प्रयोग टंगस्टन और सिरामिक की होनिंग के लिए किया जाता है। तो डिफरेंट ग्रेन्स हैं जिसका प्रयोग हम डिफरेंट डिफरेंट वर्क के लिए करते हैं, ठीक है। ऑप्शन आपको क्लियर होना चाहिए कि अगर होनिंग है तो होनिंग में सॉफ्ट के लिए सॉफ्ट, हार्ड के लिए हार्ड, ठीक है। क्या है, सॉरी सॉरी अगर आपका लैपिंग है तो लैपिंग में सॉफ्ट के लिए सॉफ्ट और हार्ड के लिए हार्ड, जबकि होनिंग में क्या है, अपोजिट हो जाता है, हार्ड के लिए सॉफ्ट ग्रेन और सॉफ्ट के लिए हार्ड ग्रेन यहाँ पर प्रयोग किए जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, what is the act of joining the slip gauges together for building up sizes. Basically जैसे अभी आपने ऊपर देखा था कि वहाँ पर शाफ्ट का डायमीटर मेजर कर रहे थे, तो वहाँ पर हमने क्या किया था, तीन स्लिप गेज को एक साथ में जोड़ रखा था। तो एक पर्टिकुलर साइज बिल्ड करने के लिए स्लिप गेजों को आपस में क्या करना पड़ता है, जोड़ना पड़ता है। तो जो स्लिप गेजों को आपस में जोड़ने की क्रिया होती है, तो इस जोड़ने की क्रिया को क्या कहते हैं, यही एग्जाम में पूछा गया है। तो इसे कहा जाता है रिंगिंग। इसे क्या कहा जाता है, रिंगिंग कहा जाता है। और बेसिकली बड़े वाले साइज से हमें चालू करना चाहिए और छोटे वाले साइज की तरफ आना चाहिए, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए।
साइन बार बनाने के लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है? What material is used to make sine bar. तो साइन बार बनाने के लिए बेसिकली किसका प्रयोग करेंगे? तो इसके लिए प्रयोग करेंगे स्टेबलाइज्ड क्रोमियम स्टील, ठीक है। बेसिकली जो आपके प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट होते हैं मैक्सिमम क्रोमियम स्टील या निकल क्रोमियम स्टील से बनाए जाते हैं, जिसकी थर्मल एक्सपेंशन काफ़ी लो होती है और साथ ही साथ इस पर आ, मतलब रस्ट वगैरह नहीं लगता है, तो इसलिए क्रोमियम उसका मतलब क्रोमियम का कंपोजिशन होना उसमें अनिवार्य होता है। तो स्टेबलाइज क्रोमियम स्टील से साइन बार को बनाया जाता है। साइन बार का प्रयोग कहाँ करते हैं? तो एक मिनट की एक्यूरेसी में, कितने? एक मिनट की एक्यूरेसी में जब हमें एंगल को मेजर करना होता है तो वहाँ पर साइन बार का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर पाँच मिनट की एक्यूरेसी में, प्रोटेक्टर आपका एक डिग्री की एक्यूरेसी में, और साइन बार एक मिनट की एक्यूरेसी में एंगल को मेजर करने के लिए प्रयोग करते हैं या चेक करने के लिए प्रयोग करते हैं, ठीक है। साइन बार की लंबाई को कैसे निर्दिष्ट करते हैं? How the length of sine bar is specified. तो बेसिकली जो साइन बार होती है, ठीक है, अब साइन बार में कुछ वहाँ पर होल्स बने होते हैं, ठीक है, और उसके साथ में यहाँ पर एक सेंटर रोलर, जो मतलब यहाँ पर रोलर लगे होते हैं दो ठो, तो इन रोलर के बीच की जो सेंटर की डिस्टेंस होती है उसके द्वारा हम क्या करते हैं, इसको स्पेसिफाई करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा distance between the two centre roller, ठीक है। तो रोलर के केंद्र के बीच की दूरी, distance between centre point of the roller, जहाँ पर दो रोलर लगे होते हैं, इन दोनों रोलर के सेंटर पॉइंट के बीच की जो दूरी होती है इसके द्वारा हम इसको स्पेसिफाई करते हैं। आपसे पूछा जा सकता है जो होल कटे होते हैं इसका प्रयोग क्या करना, किस लिए करते हैं? तो बेसिकली होल यहाँ पर काटे जाते हैं जिससे कि हम जो साइन बार को है ईजिली हैंडल कर सकें, इसका वेट भी थोड़ा रिड्यूस हो जाता है, प्रॉपर क्लैंपिंग भी हो जाती है, तो ओवरऑल ईजिली हैंडलिंग के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, साइन बार के साथ जांच करते समय कौन सा त्रिभुज ट्रायंगल का कर्ण बनाता है? तो बेसिकली जो साइन बार होता है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पर काम करता है, फंक्शन पे काम करता है। जब हम साइन बार को प्रयोग कर रहे होते हैं तो उस समय जो त्रिभुज का आपका कर्ण बनता है उस पर क्या रखा जाता है? तो सबसे पहले क्लियर होना चाहिए आपका क्या हो गया, बेस हो गया, ठीक है, और ये हो गई आपकी साइन, मतलब ये हो गया आपका परपेंडिकुलर हो गया, और ये हो गया आपका हाइपोटेनियस कर्ण हो गया। अब जब हम साइन बार को प्रयोग करते हैं तो ये जो आपका बेस है, बेस बेसिकली क्या होगा, जो भी जॉब है जिसका हमें एंगल चेक करना है, यहाँ पर जो परपेंडिकुलर है यहाँ पर आएगी आपकी डिफरेंट डिफरेंट थिकनेस की स्लिप गेजेस आएंगी, यहाँ पर हम स्लिप गेज को लगाएंगे और यहाँ पर हम फिक्स करेंगे अपने साइन बार को, ठीक है। यहाँ पर किसको फिक्स करेंगे, साइन बार को फिक्स करेंगे। तो जो हाइपोटेनियस होता है इस पर क्या फिक्स किया जाता है, तो हाइपोटेनियस बेसिकली साइन बार की लंबाई होती है। यहाँ पर आपका लो रोलर होगा, यहाँ पर रोलर होगा, इसके सेंटर के बीच को दूरी होगी, वही साइन बार की लंबाई होगी, और ये किसका काम करेगी, हाइपोटेनियस का काम करेगी।
और स्लिप गेज किसका काम करता है, तो ये परपेंडिकुलर सरफेस का काम करता है स्लिप गेज। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यदि वर्कपीस की तुलना में लैप कठोर हो तो क्या होता है? What is caused if the lap is harder than the workpiece. Lap हमारा अगर क्या हो, वर्कपीस से कठोर हो तो क्या होगा? तो बेसिकली इस क्वेश्चन को आप अच्छे से समझिएगा। बेसिकली होता क्या है कि लैपिंग कंपाउंड को हम क्या करते हैं, चार्ज करते हैं लैप में। मान लो ये हमारा कोई लैप है, ठीक है, इसके द्वारा इस सरफेस पे हमें लैपिंग करनी है। तो लैपिंग में क्या करता है, जो यहाँ पर लैपिंग की जाती है उस लैप में एब्रेसिव ग्रेन होते हैं, जिस ग्रेन के द्वारा यहाँ पर लैपिंग का काम किया जाता है। तो अगर लैप हमारा हार्ड होगा, यहाँ पर मेटल हमारा सॉफ्ट होगा, तो जो इसके एब्रेसिव ग्रेन होंगे इस पर आके चिपक जाएंगे, ठीक है। एब्रेसिव ग्रेन क्या होंगे, इस पर चिपक जाएंगे। तो फिर जब हम रब करेंगे तो ये एब्रेसिव ग्रेन क्या होगा, उल्टा इस लैप को कट कर देंगे, लैप को ही काट देंगे। यहाँ से इस पर फिनिशिंग करने के बजाय जो हमारा लैप है इसी को काट देंगे। तो इसका करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा, if the lap is harder than the work piece then work piece will cut the lap, ठीक है। जो वर्क पीस है वो लैप को कट कर देगा। कैसे? क्योंकि जो इसके ग्रेन्स होते हैं इसमें आकर के आपकी वर्क पीस में चिपक जाते हैं, एम्बेडेड हो जाते हैं, जिससे लैप को ही कट करने लगते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the name of surface texture measuring equipment. Basically यहाँ पर सरफेस टेक्सचर, सरफेस फिनिश को मेजर करने का एक इंस्ट्रूमेंट दिखाया गया है। तो ये क्या है, तो बेसिकली आपका मैकेनिकल सरफेस इंडिकेटर है। ये क्या है, मैकेनिकल सरफेस इंडिकेटर है, जिसमें ये बेसिकली आपकी दो स्किड्स लगी हुई है। यहाँ पर नीचे आपको दिया गया है जो आपका स्टाइलस है, ये आपका बेसिकली यहाँ पर स्केल है और ये आपका स्क्रू है जिसके द्वारा हम इसको एडजस्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, why manual stroking is preferred for large quantities in honing operation. जब हम होनिंग ऑपरेशन बड़ी मात्रा में करते हैं तो वहाँ पर मैनुअल स्ट्रोकिंग क्यों परफॉर्म, मतलब क्यों उसको प्रेफरेंस दिया जाता है मैनुअल स्ट्रोकिंग ओवर देन मतलब आपका मशीन होनिंग, ठीक है। तो इसलिए करते हैं कि मैनुअल स्ट्रोकिंग से क्या होता है, आप काफ़ी अच्छी फिनिश आती है और जो टॉलरेंस होती है काफ़ी क्लोज टॉलरेंस वहाँ पर अचीव की जा सकती है। To keep the close tolerance it is preferred manual honing over the machine honing, ठीक है। Next question, what is the direction of friction force against the motional object. तो बेसिकली ये 38 क्वेश्चन यहाँ पर ट्रेड थ्योरी से रिलेटेड थे। अब इसके बाद यहाँ पर आपके वर्कशॉप कैलकुलेशन के क्वेश्चन हैं, देन ड्राइंग के क्वेश्चन, देन आपके एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के क्वेश्चन मिलने वाले हैं। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अपने फ्रेंड के बीच शेयर करिए, कमेंट करिए, जिससे कि हमें भी मोटिवेशन मिलता है। अगर कोई यहाँ पर आपको लगता है कुछ करेक्शन होना चाहिए या तरीका कुछ बदलना चाहिए तो आप अपना फीडबैक भी कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं कि क्या-क्या इंप्रूवमेंट की जानी चाहिए या और किस सब्जेक्ट की आप क्लास चाहते हैं वो भी कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। चलिए आगे के क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं।
तो किसी गतिशील वस्तु के विरुद्ध जो घर्षण बल की दिशा होती है वो क्या होती है? तो बेसिकली ये क्या होती है? अपोजिट होती है, अपोजिट टू द ऑब्जेक्ट। यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट आपका मोशन कर रहा होता है उसके अपोजिट में हमारा घर्षण बल लगता है। जैसे मान लीजिए आपकी सरफेस है, ठीक है, सरफेस पर यहाँ पर कोई एक गाड़ी जा रही है, ठीक है, सरफेस पर कोई एक गाड़ी इस डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है, तो जो घर्षण घर्षण बल लगेगा वो आपका इसके अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा। अगर हमारी गाड़ी राइट साइड को जा रही है तो जो हमारा घर्षण बल लगेगा वो किस साइड में लगेगा? लेफ्ट साइड में लगेगा। इसके मोशन को क्या करता है? अपोज करता है। तो घर्षण बल हमेशा जो आपकी वस्तु गतिशील होती है उसके गति की दिशा के विपरीत दिशा में लगता है घर्षण बल, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which symbol is used to denote the coefficient of friction? जो यहाँ पर घर्षण गुणांक होता है जिसे हम कॉफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कहते हैं, इसको प्रदर्शित करने के लिए किस साइन का प्रयोग किया जाता है? तो इसका प्रयोग किया जाता है म्यू का। किसका प्रयोग करते हैं? तो म्यू का प्रयोग करते हैं घर्षण गुणांक को दर्शाने के लिए। और घर्षण गुणांक कैसे कैलकुलेट करते हैं? तो घर्षण गुणांक होता है आपका जो फोर्स, फ्रिक्शनल फोर्स होता है, और डिवाइड करते हैं उसको जो आपका नॉर्मल रिएक्शन लगता है। मान लो जब हम किसी सरफेस पर कोई आपका कोई गति होता है तो वहाँ पर आपका एक तो होता है फोर्स, फ्रिक्शन फोर्स काम करता है। उस फ्रिक्शन फोर्स को अवॉइड करने के लिए उसके परपेंडिकुलर एक फोर्स लगता है जिसे हम क्या कहते हैं? नॉर्मल फोर्स कहते हैं। तो फ्रिक्शनल फोर्स और नॉर्मल फोर्स का जो बेसिकली आपका रेशियो होता है यही क्या कहलाता है? घर्षण गुणांक म्यू कहलाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the purpose of lubricant? स्नेहक का प्रयोग क्या होता है? ऑप्शन दबाव बढ़ाने के लिए, घर्षण को बढ़ाने के लिए, घर्षण को कम करने के लिए, दबाव को कम करने के लिए। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा टू रिड्यूस फ्रिक्शन। घर्षण को कम करने के लिए बेसिकली हम किसका प्रयोग करते हैं? लुब्रिकेंट का प्रयोग करते हैं। जितने भी आपकी मशीनरीज होती हैं, जहाँ पर भी मूविंग पार्ट होते हैं, तो उस मूविंग पार्ट के बीच रबिंग एक्शन होता है जिसके कारण वहाँ पर हीट जनरेट होती है, फ्रिक्शन होता है जिसका बियर एंड टीयर होता है, ठीक है। तो उस सबको रिड्यूस करने के लिए, घर्षण को कम करने के लिए, जिससे बियर एंड टीयर कम हो सके, क्योंकि अगर घर्षण नहीं होगा तो मोशन नहीं होगा, घर्षण के कारण ही मोशन पॉसिबल है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आप किसी चिकने कांच पे चलते हैं तो कांच पर चलना मुश्किल होता है। क्यों? क्योंकि कांच और आपके पैरों के बीच घर्षण बल काम नहीं करता, बहुत ही कम काम करता है, जिस कारण चलना मुश्किल होता है। इसी प्रकार मान लीजिए कोई कांच की गो, कोई गोली है कांच की, उसको किसी कांच पर आप लोड कर दें तो बहुत दूर तक चलती चली जाती है जब तक उस कांच का इंड सिरा नहीं आ जाएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पर घर्षण बल बहुत कम होता है। उसी को अगर आप ज़मीन पर लोड कराओ, नॉर्मल जो खुरदुरी ज़मीन है, तो तुरंत थोड़ी देर जाने के बाद रुक जाएगी। क्यों? क्योंकि वहाँ घर्षण है। तो बेसिकली घर्षण का लाभ भी है और हानि भी है। हानि बेसिकली यहाँ पर होता है जो आपके मूविंग पार्ट्स होते हैं उसके बीच बियर टेयर होता है, फ्रिक्शन जनरेट होती है, पार्ट खराब होते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर घर्षण को कम करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? लुब्रिकेंट का प्रयोग किया जाता है। ये आपके सॉलिड हो सकते हैं, या आपके सेमी सॉलिड हो सकते हैं, आपके लिक्विड फॉर्म में हो सकते हैं। सेमी सॉलिड का एग्जाम्पल कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, जो ग्रीस हो गया। सॉलिड के अंतर्गत टाल्क, माइका ये सब आते हैं। लिक्विड में आपके बहुत सारे हैं जिसको आप जानते हैं, सोल्यूबल ऑयल वगैरह, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मशीनी भागों में घर्षण को कम करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? देखिए सेम क्वेश्चन है, ऊपर पूछा गया था कि जो लुब्रिकेंट है उसका काम क्या है, तो घर्षण को कम करना है। और यहाँ पर पूछ लिया कि घर्षण को कम करने के लिए मशीनी भागों में किसका प्रयोग किया जाएगा, तो किसका प्रयोग करेंगे? लुब्रिकेंट का प्रयोग करेंगे, ठीक है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर एक चीज आपको ध्यान में रखना है, लुब्रिकेंट और कूलेंट। तो बेसिकली जो लुब्रिकेंट है हमारा, ये मशीनी भागों में प्रयोग किया जाता है वहाँ पर घर्षण को कम करने के लिए। और जो कूलेंट होता है बेसिकली आपको वहाँ पर प्रयोग किया जाता है जहाँ पर कोई कटिंग टूल मेटल की कटिंग कर रहा होता है, तो वहाँ पर जो उसके घर्षण के कारण हीट जनरेट होती है, चिप्स को वहाँ पर फ्लो करना होता है, हटाना होता है, तो वहाँ पर टूल के पॉइंट को कूल डाउन करने के लिए, वर्कपीस को कूल डाउन करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? कूलेंट का प्रयोग करते हैं, जो कि आपका केरोसिन ऑयल हो गया, ठीक है, फिर आपका ये पानी हो गया, डिफरेंट प्रकार के जो भी होते हैं कूलेंट्स वहाँ पर प्रयोग किए जाते हैं। सोल्यूबल ऑयल मुख्य उसमें हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Where is the centre gravity of a circle lies. जो एक सर्किल होता है, वृत्त है, तो वृत्त का जो उसका केंद्र होता है, केंद्र मतलब उसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी, जो उसका गुरुत्व केंद्र होता है, गुरुत्वाकर्षण गलत है, उसका जो गुरुत्व केंद्र होता है वो कहाँ पर स्थित होता है। तो मान लीजिए ये आपकी कोई क्या है, सर्किल है। अब इस सर्किल को हम कहाँ से बैलेंस कर सकते हैं? बेसिकली गुरुत्व का, गुरुत्व केंद्र का मतलब क्या होता है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी से जहाँ से उसको बैलेंस किया जा सके। तो इसको बैलेंस हम कहाँ से कर सकते हैं, इसके हम सेंटर से कर सकते हैं, ठीक है। तो यही क्या होता है, इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है। तो क्या हो जाएगा, एट इट्स सेंटर, इसके केंद्र में। तो कोई अगर आपका वृत्त है, सर्कुलर ऑब्जेक्ट है, तो उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहाँ होगा, उसके केंद्र में होगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर पूछा गया है which one of the following geometrical shape center of gravity lies from its base is one by third of its height. कौन सी ज्यामितीय आकृति है जिसका गुरुत्वाकर्षण केंद्र इसके आधार से एक बटा तीन ऊंचाई पर स्थित होता है, ठीक है। तो ये आपकी कौन होती है, स्क्वायर, रैम्बस, ट्रायंगल या फिर कोन। तो ये होती है आपकी ट्रायंगल होती है, त्रिभुज होता है। मान लीजिए आपका कोई त्रिभुज बना है, ठीक है। तो अब इसकी जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगी ये बेस से वन बटा तीन हाइट पर, मान लीजिए ये पूरी हाइट क्या है, एच है, तो एच बटा तीन हाइट पर क्या होगा, इसका गुरुत्व केंद्र होगा, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के फिगर के ज्योमेट्रिकल, ज्योमेट्रिकल फिगर के यहाँ पर आपसे सेंटर ऑफ ग्रेविटी पूछ ली जाती है। जैसे स्क्वायर की बात की जाए तो स्क्वायर का कहाँ होता है, इंटरसेक्शन ऑफ द डायगोनल होता है। जैसे मान लो ये आपका कोई स्क्वायर बना है, अब स्क्वायर में हमारे दो डायगोनल होते हैं, दो विकर्ण होते हैं, एक ये हो गया और दूसरा ये हो गया। तो जहां पर ये दोनों विकर्ण काट रहे हैं वही क्या होता है, इस स्क्वायर का सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है। सेम आपका रेक्टेंगल के भी केस में होता है, कोई आयत है तो उसमें भी आपके दो विकर्ण होते हैं, ये दोनों विकर्ण जहाँ पर काटते हैं वही क्या होता है, इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है। रैम्बस के केस में भी सेम होता है, जहाँ पर उसके डायगोनल इंटरसेक्ट करते हैं, काटते हैं, वही होता है। ट्रायंगल का क्या होता है, तो ट्रायंगल का दो चीज कह सकते हो, या तो इसकी जहाँ पर तीनों मीडियंस, तीनों जो माध्यिकाएं मिलती हैं वही इसका क्या होता है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है, या कह लो इसके बेस से एक बटा तीन हाइट पर इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी होती है। कोन की बात की जाए कि आपका जो कोन होता है तो कोन का सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहाँ होता है, तो कोन का सेंटर ऑफ ग्रेविटी एक बटा चार पर होता है, ठीक है। मान लो ये आपका कोई कोन बनाया गया है, ठीक है, कुछ इस प्रकार का कोन है, तो इसके बेस से एक बटा चार हाइट पर क्या होगा, इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा। नेक्स्ट सर्किल का है, सर्किल का हमने बता दिया सेंटर पर होता है। स्फीयर कोई गोला है तो इसका भी कहाँ होगा, इसके सेंटर पर ही इसके सेंटर ऑफ ग्रेविटी आपकी होगी बेसिकली, ठीक है। तो ये कुछ बेसिकली आपके फिगर्स हैं, ज्योमेट्रिकल फिगर्स हैं, जिसका आपसे एग्जाम में कई बार सेंटर ऑफ ग्रेविटी पूछी जाती है, तो इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लॉक नट और check nut is chamfered on. Basically जो लॉक नट होता है या चैम आपका चक नट होता है, तो इसको कहाँ पर चैम्फर किया जाता है, तो बेसिकली इसको हम बोथ साइड पर, ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ, दोनों साइड पर इसको हम चैम्फर करते हैं। क्योंकि अब जो लॉक नट है उसके नीचे क्या होगा आपका, या तो वाशर होगा या कोई ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है, और एक ऊपर की तरफ एक नट होगा, उन दोनों के बीच में प्रयोग किया जाता है, तो बेसिकली इसलिए इसका हम दोनों तरफ इसको चैम्फर करते हैं। Next question, rivets are generally specified by. जो रिवेट्स होती है उसको कैसे स्पेसिफाई करते हैं, किसके द्वारा निर्दिष्ट किया जाता है, तो बेसिकली जो रिवेट होती है, अगर यहाँ पर पूछ लिया जाए आपसे जनरली किसके द्वारा स्पेसिफाई करते हैं, तो जनरली सॉरी सामान्य रूप से उसको हम उसके नॉमिनल डायमीटर के द्वारा स्पेसिफाई करते हैं। कैसे करते हैं, नॉमिनल डायमीटर के द्वारा उसको स्पेसिफाई किया जाता है। अब इनके हिसाब से अगर मान लो जनरली नहीं पूछा गया है, कुछ ऑप्शन यही आपसे कुछ अलग पूछ लिया जाए तो उसको कैसे बताएंगे, तो उसके लिए यहाँ पर हमने आपको एक स्क्रीनशॉट दिया है कि rivets are specified by their length, material, size and shape of head. Basically जो रिवेट होती है उसको किस प्रकार से स्पेसिफाई करेंगे, तो रिवेट को आप कैसे स्पेसिफाई करोगे, पहला तो हो गया उसमें उसका आपका लेंथ कितना है, फिर वो कौन सा मटेरियल है, फिर उसका साइज क्या है और उसका हेड का शेप क्या है। तो ये जो आपके चार फैक्टर होते हैं ये मेन रूप से इंपॉर्टेंट होते हैं किसी रिवेट को स्पेसिफाई करने के लिए, उसको विनिर्दिष्ट करने के लिए। लेकिन मान लो अगर पूछ लिया जाता है जनरली सामान्यतः आमतौर पर किसके द्वारा, तो आमतौर पर जो उसका नॉमिनल डायमीटर होता है उसके द्वारा उसको हम स्पेसिफाई करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Which of the following is a temporary fastening, यहाँ पर पूछा गया है कौन सी ऐसी फास्टनिंग है जो कि अस्थायी फास्टनिंग है। तो बेसिकली आप सभी को पता होना चाहिए फास्टनिंग क्या होता है। तो फास्टनिंग बेसिकली दो या दो से अधिक पार्टों को जोड़ना ही क्या होता है, फास्टनिंग होता है। और इसके लिए जो चीज़ प्रयोग की जाती है उसे क्या कहते हैं, फास्टनर्स कहते हैं। फास्टनिंग आपकी तीन टाइप से होती है। पहली आपकी होती है टेम्परेरी फास्टनिंग। क्या होती है, टेम्परेरी फास्टनिंग। टेम्परेरी मतलब ऐसी फास्टनिंग जिसमें फास्टनर व जॉब दोनों सुरक्षित रहते हैं। मान लो जब हम उसको क्या करते हैं, असेंबली को डिसअसेंबल करते हैं, फास्टनर्स को अलग अलग करते हैं और जॉब को अलग करते हैं, तो वहाँ पर फास्टनर भी हमारा सुरक्षित रहेगा और जॉब भी सुरक्षित रहेगा, किसी को कोई नुकसान नहीं होगा। जैसे आपका की हो गया, नट हो गया, बोल्ट हो गया, स्क्रू हो गया, वाशर हो गया, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं, ये टेम्परेरी फास्टनिंग के अंतर्गत आते हैं। दूसरा आपका हो गया सेमी परमानेंट, ठीक है। सेमी परमानेंट जो फास्टनिंग होती है इसमें क्या होता है, जब हम फास्टनर और जॉब को अलग कर रहे होते हैं तो जो फास्टनर होता है ये तो हमारा खराब हो जाता है, फास्टनर हमारा डैमेज हो जाता है, लेकिन जॉब पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, जॉब हमारा सुरक्षित रहता है। इसके अंतर्गत बेसिकली आपकी रिवेटिंग आती है और रिवेटिंग के साथ साथ सोल्डरिंग आती है, दो चीज़ें आती है, ठीक है। कहीं कई जगह आपको जो रिवेटिंग होती है ये परमानेंट फास्टनिंग में दी जाती है, लेकिन जो आपका आईटीआई का एग्जांपल है, आईटीआई में जितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं आईटीआई लेवल से, वहाँ पर रिवेटिंग को सेमी परमानेंट के अंतर्गत रखा जाता है। कई बार इसका मतलब आर्ग्यू किया जाता है कि सर रिवेट मतलब जो पुल हो गए, पुल बनाए जाते हैं रेलवे वगैरह के, तो वहाँ पर उसको जोड़ने के लिए रिवेट ही प्रयोग की जाती है जो कि आपकी परमानेंट होती है, ठीक है। तो अदर केस उसका एक एक्सेप्शनल है। जब आप आईटीआई के लेवल से बात करते हैं तो यहाँ पर जो रिवेट होती है ये किसके अंतर्गत रखी जाती है, ये सेमी परमानेंट के अंतर्गत रखी जाती है, आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हो गया आपका परमानेंट फास्टनिंग। परमानेंट फास्टनिंग का प्रयोग कहाँ किया जाता है, ये कौन कौन से होते हैं, तो बेसिकली परमानेंट फास्टनिंग ऐसे फास्टनर होते हैं जो कि जब हम जॉब और फास्टनर को अलग कर रहे होते हैं तो जॉब भी हमारा डैमेज में हो जाता है और हमारा जो फास्टनर होता है ये भी डैमेज हो जाता है, दोनों खराब हो जाते हैं, जॉब और फास्टनर दोनों। इसके अंतर्गत क्या आता है, तो इसके अंतर्गत बेसिकली आपका वेल्डिंग आता है और ब्रेजिंग आता है। ब्रेजिंग और वेल्डिंग ये दोनों किसके एग्जाम्पल हैं, तो ये आपके एग्जाम्पल हैं परमानेंट फास्टनर के। अब क्वेश्चन हमारे क्या पूछा गया था, टेम्परेरी अस्थायी फास्टनिंग पूछी गई थी, तो ऑप्शन पहला है वेल्ड, तो वेल्डिंग क्या हो गया आपका परमानेंट हो गया। की की क्या है बेसिकली की हो गई, या फिर आपका कह लीजिए नट बोल्ट हो गया, स्क्रू हो गया, वाशर हो गया, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं, टेम्परेरी के अंतर्गत आते हैं। और रिबेट बेसिकली किस में चला जाएगा, सेमी परमानेंट में चला जाएगा। तो यहाँ पर बेसिकली की को भी ऑप्शन में दिया है और स्क्रू को भी ऑप्शन में दिया है, तो ये दोनों इसके सही उत्तर हो जाते हैं, टेम्परेरी फास्टनिंग के अंतर्गत आते हैं। अब एज पर निम्मी के अनुसार निम्मी ने इसका उत्तर बेसिकली स्क्रू दिया है, बट मेरे अनुसार क्या है, इसका उत्तर दोनों होगा, की और स्क्रू, ये दोनों क्या है, नट हो, बोल्ट हो, स्क्रू हो, वाशर हो, सर्क्लिप हो, की हो, पिंस हो, ये सभी किसके अंतर्गत आती है, ये सभी आपकी टेम्परेरी के अंतर्गत आती हैं। तो इसलिए अगर मान लो सेम क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाता है तो उसमें आप लोग स्क्रू टिक करके आएंगे, बट अगर किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आएगा तो दोनों ही आपको ऑप्शन में नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। Moving to the next question. Next question यहाँ पर पूछा गया है which of the following is not a main part of rivet. Rivet का कौन सा यहाँ पर मेन पार्ट नहीं है, तो हेड, सैंक और टेल ये तीनों क्या है, रिवेट के पार्ट होते हैं, लेकिन पॉइंट यहाँ पर रिवेट का कोई पार्ट नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, the thread angle of metric thread, metric thread का एंगल कितना होता है यहाँ से पूछा गया है। तो मेट्रिक थ्रेड का एंगल कितना होता है, 60 डिग्री यहाँ पर मेट्रिक थ्रेड का एंगल होता है। 90 वैसे बात की जाए तो 90 स्क्वायर थ्रेड का होता है, तो कई बार यहाँ पर ऑप्शन में आपको स्क्वायर भी दिया जाता है, कई बार यहाँ पर जीरो दिया जाता है, किसका, स्क्वायर थ्रेड का, ठीक है। अब मेट्रिक थ्रेड कुछ इस प्रकार से आपकी बनती है, ठीक है, बी के शेप में होती है, 60 डिग्री एंगल होता है, 29 डिग्री एंगल होता है एक्मे थ्रेड का, 120 किसी भी थ्रेड का एंगल नहीं होता है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको एक रिबेट दिखाया गया है और पूछा गया है कि जो रिबेट का हेड है जो कि जनरल पर्पज के लिए प्रयोग किया जाता है, ये बेसिकली कौन सा रिबेट है। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि जो रिबेट का हेड है इसकी लंबाई में ही सम्मिलित है, तो इसको बेसिकली हम कहते हैं काउंटर सिंक रिबेट। इसको क्या कहा जाता है, काउंटर सिंक रिबेट कहा जाता है। और इसका प्रयोग वहाँ करते हैं जहाँ पर हमें जॉब के ऊपर हाइट को नहीं रखना है, ठीक है। जैसे मान लो ये आपका जॉब हो गया, इस पर हमें रिबिटिंग करनी है, ठीक है। तो रिबिटिंग ये जॉब के लेवल तक ही होगी, ठीक है, ये जॉब के लेवल तक ही रिबिटिंग होगी, ये जो उभार है ये ऊपर की तरफ नहीं जाएगा, ठीक है। तो जहां हमें उभार से बचना होता है वहां पर इसका प्रयोग किया जाता है कोनिकल हेड रिबिट का, ठीक, counter sink, sorry counter sink rivet का प्रयोग किया जाता है। तो नेक्स्ट आपका अब यहाँ पर चालू होता है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का क्वेश्चन, ठीक है। चलिए एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। 25 क्वेश्चन रहेंगे यहाँ पर। What is an essential life skill for social and professional purpose. Basically social मतलब सामाजिक, प्रोफेशनल जो आपका प्रोफेशनल पर्पज है, आपका जो व्यक्तिगत है, ठीक है, आ, सामाजिक हो गया, प्रोफेशनल हो गया, इसके लिए कौन सी चीज़ एसेंशियल होती है। पहला ऑप्शन लर्निंग इंग्लिश, दूसरा लर्निंग मदर टंग, फिर लर्निंग फॉरेन लैंग्वेज या लर्निंग मोर लैंग्वेज। तो इसका बेसिकली जब भी आप सोशल या प्रोफेशनल की बात करते हैं तो वहाँ पर एज पर इसके अनुसार इंग्लिश को वरीयता दी जाती है। अगर आपकी इंग्लिश ठीक है, आप इंग्लिश सीखे हुए हैं तो आप आसानी से उसमें क्या कर सकते हैं, सर्वाइव कर सकते हैं, ईजिली बातचीत कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल ले लीजिए, अगर आप नॉर्थ साइड में रहते हैं, यूपी बिहार से हैं, तो आप साउथ साउथ में स्विच करते हैं, साउथ साइड में जाते हैं, जैसे आपका हो गया तमिलनाडु हो गया, केरल हो गया, कर्नाटक हो गया, तो वहाँ पर आपको या तो उसकी मदर टंग आनी चाहिए वहाँ की लोकल लैंग्वेज, या फिर आपको इंग्लिश आनी चाहिए। तो मदर टंग सीखना, थोड़ा सा वहाँ का डिफ़िकल्ट है, तो अगर आपको इंग्लिश आती है जो कि क्या है कॉमन लैंग्वेज के रूप में देखी जाती है, तो आप इजीली सभी जगह आप उसमें सर्वाइव कर सकते हैं। तो आपको जो भी प्रोफेशनल कैरियर होता है या सोशल मीडिया जो भी आप यूज करते हैं उसमें देखते हैं मैक्सिमम चीज़ें कहाँ इंग्लिश में मिलती हैं, तो इंग्लिश क्या है नेसेसरी है। Next question, while addressing your boss you should be. जब आप अपने बॉस से बात कर रहे हैं या बॉस से कोई चीज़ एड्रेस कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको कैसा होना चाहिए, पोलाइट होना चाहिए या फिर इम्पोलाइट होना चाहिए, फॉर्मल होना चाहिए, इनफॉर्मल होना चाहिए, क्या होना चाहिए? तो इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा आपको फॉर्मल। फॉर्मल मतलब जो आपका साधारण है, ठीक है, जो आपका एक rules regulation, set of rules regulation होता है उसके अनुसार आपको होना चाहिए, ठीक है। जब भी आप बॉस के साथ एड्रेसिंग कर रहे हैं, जैसे मान लो उसको ग्रीटिंग करना है तो हाय हेलो ना बोल के good morning sir, good afternoon sir, कुछ इस प्रकार से आप उनको संबोधित करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, hi how are you, what's what is up, these are example of. Hi how are you, what is up, तो ये किसके एग्जाम्पल हैं? तो बेसिकली ये सभी बात किया जाए तो ये सभी आपके इनफॉर्मल कम्युनिकेशन के एग्जाम्पल है। किसके हैं? इनफॉर्मल कम्युनिकेशन के एग्जाम्पल के अंतर्गत ये सारी चीज़ें आती हैं। अब यहाँ पर हम आपको क्लियर करना चाहेंगे कि फॉर्मल इनफॉर्मल ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, जिससे कि आपको एग्जाम में मान लो अगर ये बदल जाए तो आपको कोई डाउट यहाँ पर ना रहे, ठीक है। तो एक बार हम इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर वन मिनट, सबसे पहला जो टर्मिनोलॉजी है वो हमारा फॉर्मल। फॉर्मल का मतलब क्या होता है, आप कोई प्रोफेशनल हो गया या जो ऑफिशियल हो गया, ये किसके अंतर्गत आता है, फॉर्मल के अंतर्गत आता है। इसमें जो आपकी लैंग्वेज होती है वो कैसी होनी चाहिए, प्रॉपर ग्रामेटिकली होनी चाहिए और रिस्पेक्टफुल टोन में आपकी होनी चाहिए। किसमें, फॉर्मल कम्युनिकेशन में। जैसे आप किसी से बात कर रहे हैं, dear mister Smith I would like to discuss the project. Smith से आप किसी प्रोजेक्ट के बारे में बात करना चाहते हैं तो कुछ इस प्रकार से बात करेंगे, dear mister Smith I would like to discuss the project. तो ये क्या हो गया, फुल्ली फॉर्मल हो गया, ऑफिशियल या प्रोफेशनल लैंग्वेज में हो गया, रिस्पेक्टफुली और पूरा ग्रामर का ध्यान में रखते हुए आप कोई चीज़ को बोलते हैं। यही इनफॉर्मल की जब आप आती है तो ये आपका कैजुअल होता है या फिर पर्सनल हो गया, जैसे आप आपसे ही बात बातचीत करते हैं, मित्रों से बात करते हैं, फैमिली में बात करते हैं, तो ये क्या हो गया, इनफॉर्मल हो गया, जहाँ पर आपको कोई ग्रामर वगैरह का ध्यान नहीं देना, कोई उतना टेंशन नहीं है रिस्पेक्ट का, तो एक कैजुअल लैंग्वेज हो गई, रिलैक्स टोन में आपको बात करना, कोई लोड नहीं लेना है। जैसे है Johns want to grab a coffee later, तब जॉन्स है Johns want to grab a coffee later, Johns coffee के लिए चलोगे क्या, तो इस प्रकार से आप अपने मित्रों से बात करते हैं तो सभी क्या होता है, इनफॉर्मल में आता है। फैमिली के साथ बात करते हैं, इनफॉर्मल में आता है। नेक्स्ट यहाँ पर हो गया पोलाइट मैनर में बात करना, ठीक है, सभ्यता के साथ। जिसमें क्या आता है, रिस्पेक्टफुल एंड कंसिडरेट, कंसिडरेट मतलब पूरी रिस्पेक्ट के साथ आप किसी से बात करते हैं तो क्या हो जाता है, पोलाइट हो जाता है, ठीक है। उसमें पोलाइट शब्दों का प्रयोग करना है, रिस्पेक्ट दे के बात करना है। जैसे किसी से कोई रिक्वेस्ट कर रहे हैं आप, could you please help me with this report, क्या आप इस रिपोर्ट में मेरी मदद कर सकते हैं, तो ये क्या हो गया, एक पोलाइट लैंग्वेज हो गया। दूसरा हो गया इम्पोलाइट, ठीक है। इम्पोलाइट मतलब इसमें कोई पोलाइट नहीं है, कोई काइंडनेस नहीं है, तो डिसरिस्पेक्टफुल हो गया, ठीक है, या रूड लैंग्वेज हो गया, तो ये इम्पोलाइट में आ जाता है। यहाँ पर आपका जो टोन है थोड़ा सा इंसल्टिंग वाला हो सकता है, किसी को इंसल्ट के लिए जिस प्रकार से आप बोलते हैं तो इम्पोलाइट में आ जाता है, ठीक है। रिस्पेक्टफुली नहीं, इस डिरिस्पेक्टफुली आप बात करते हैं, ठीक है। जैसे give me that report now, you should have done it already, मुझे वो रिपोर्ट दो, अब तक तुमने इसे फिनिश कर लिया होगा, ठीक है। तो कैसे बोलोगे, give me that report now, you should have done it already. तो कुछ इस प्रकार से जब आप डिसरिस्पेक्टफुली बात करते हैं तो ये किसके अंतर्गत आ जाता है, तो ये आपका आ जाता है इम्पोलाइट के अंतर्गत आ जाता है। तो आशा करते हैं आपको ये जो सारे टर्मिनोलॉजी थे, फॉर्मल, इनफॉर्मल, पोलाइट, इम्पोलाइट, वो सभी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा पूछा गया है, what you say first when you meet someone, जब आप किसी से मिलते हैं तो सबसे पहले आप क्या कहेंगे? गुड बाय कहेंगे? नहीं, गुड बाय तो जाते समय कहा जाता है जब फाइनल किसी से बिछड़ रहे होते हैं। गुड डे, गुड डे भी नहीं कहते हैं, मिड में हो गया। सी यू भी नहीं, सी यू बाद में मिलने के लिए हो गया। तो सबसे पहले आप क्या कहोगे? गुड मॉर्निंग कहोगे। जब भी आप किसी से मिलते हो शुरुआत में तो सबसे पहले आप क्या कहोगे? गुड मॉर्निंग कहोगे। गुड बाय क्या होता है? लास्ट में जाते टाइम होता है। गुड डे भी आपका उसको विश करने के लिए होता है, ठीक है। और सी यू मतलब बाद में मिलते हैं, कुछ ऐसा सेंटेंस में सी यू का प्रयोग किया जाता है। पर सबसे पहले क्या बोलते हैं उसको? गुड मॉर्निंग बोलते हैं। Next question, the principal called Manoj, principal ने मनोज को बुलाया। द प्रिंसिपल आस्क्ड, प्रिंसिपल ने पूछा, dash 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 to show, दिखाने के लिए, dash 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 hall ticket for the C T S examination. तो प्रिंसिपल ने मनोज को बुलाया और उससे उसका एडमिट कार्ड दिखाने के लिए कहा। तो यहाँ पर क्या क्या प्रयोग किया जाएगा प्रोनाउंस, वो पूछा गया है। तो द प्रिंसिपल आस्क, प्रिंसिपल ने किससे पूछा? मनोज ने पूछा, मनोज से पूछा। अब मनोज की जगह यहाँ पर क्या आ जाएगा? The principal asked him, Manoj से, तो यहाँ पर उसके लिए क्या आ जाएगा? हिम, मतलब उससे पूछा, ठीक है, किससे? मनोज से पूछा। टू शो, दिखाने के लिए, क्या दिखाने के लिए? His hall ticket for C T S examination, मतलब जो उसका हॉल टिकट है वो दिखाने के लिए कहा। तो यहाँ पर जो पहला हो गया आपका हिम हो गया और दूसरे में क्या हो गया? हिज हो गया। तो द प्रिंसिपल आस्क्ड हिम, प्रिंसिपल ने उससे पूछा टू शो, दिखाने के लिए, his ticket, hall ticket for C T S examination, C T S examination के लिए उसका एडमिट कार्ड दिखाने को प्रिंसिपल ने कहा। तो हिम और हिज यहाँ पर प्रयोग होगा।
ठीक, यही मान लो अगर कोई लेडी होती तो लेडी के लिए क्या हो जाता, हिम हर हो जाता, ठीक है। Next question, fill in the blank with correct past tense of the verb. यहाँ पर आपको वर्ब की पास्ट टेंस का प्रयोग करना है। क्या है, आई डैश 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 ये मूवी यस्टरडे। तो बेसिकली यहाँ पर बात की जा रही है कि मैंने कल एक मूवी देखा या मैंने कल एक मूवी देखी। तो यहाँ पर जो देखना है वॉच, वॉच का आपको क्या करना है, पास्ट टेंस बताना है। तो वॉच का पास्ट टेंस क्या हो जाएगा, वॉच्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वॉच्ड हो जाएगा। इसकी सेकेंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों एक ही होती है। वॉच आपका प्रेजेंट के लिए हो गया, I am watching मतलब अभी जारी है, बिल वॉच मतलब आप भविष्य में देखने वाले हो, और वॉच्ड का मतलब आपने ऑलरेडी उसको देख लिया है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, I watched ये मूवी यस्टरडे, मैंने कल एक मूवी देखी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर singular form of devices is. तो डिवाइसेस बेसिकली डिवाइसेस का यहाँ पर आपको क्या करना है, सिंगुलर फॉर्म बताना है। तो डिवाइसेस जब भी है आपका क्या है, प्लूरल फॉर्म में है। तो ई एस अगर लगा है लास्ट में किसी के ई एस, तो अगर उसका सिंगुलर लगान बनाना है तो लास्ट में आप ई एस को कट कर दो, वो आपका क्या हो जाएगा, सिंगुलर हो जाएगा। तो इसका स्पेलिंग क्या हो जाएगा, D E B I C E. तो D E B I C E आपको ऑप्शन नंबर चार में मिल रहा है, जो कि इसका सिंगुलर फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर आपका क्या है, D E B I C E S है, तो ई एस है तो उसका सिंगुलर बनाने के लिए आपको यस को हटा देना है, ठीक है। जैसे मान लो आपका कोई ऐसा शब्द है जिसके लास्ट में आई ई एस है, आई ई एस है तो ये प्लूरल में होता है। जैसे आपको मान लीजिए क्वांटिटीज या क्वालिटीज, तो उसमें आई ई एस रहेगा लास्ट में प्लूरल में। इसको सिंगुलर में आई ई एस को हटा के वहां पर क्या लगाना होता है, वाई लगाना होता है, जैसे क्वालिटी, ठीक है, या क्वांटिटी, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से सिंगुलर प्लूरल का यहाँ पर रूल होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The announcement dash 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 yesterday was unnecessary, complete the sentence with appropriate word. तो यहाँ पर बेसिकली कहना चाह रहा है जो कल की घोषणा थी वो क्या थी, पूरी अननेसेसरी थी, अनावश्यक थी, उसका कोई मतलब नहीं था, ठीक है। द अनाउंसमेंट, तो यस्टरडे मतलब कल ऑलरेडी हो चुका है, तो बेसिकली जो भी उसका सेकंड फॉर्म प्रयोग होगा। तो यहाँ पर मेड क्या है, सेकंड फॉर्म है मेक का, तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। द अनाउंसमेंट मेड यस्टरडे, जो कल घोषणा की गई थी वो क्या थी, अननेसेसरी थी, अनावश्यक थी, तो ये क्या हो जाएगा, मेड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मेक क्या है, first form of the verb है। वाज मेड, तो ये भी क्या है, यहाँ पर वाज और मेड दोनों नहीं लगेगा, वाज ऑलरेडी सेकेंड फॉर्म हो जाता है तो उसके साथ क्या आना चाहिए, फर्स्ट फॉर्म आना चाहिए। बिल में के फ्यूचर को बताता है, आने वाले भविष्य के लिए, इसलिए ये भी गलत हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, मेड हो जाएगा। The announcement made yesterday was unnecessary. Next question, fill in the blank with proper प्रॉपर इंट्रोगेटिव, यहाँ पर प्रॉपर इंट्रोगेटिव वर्क के साथ, वर्ड के साथ हमें इसको फिल करना है। क्वेश्चन क्या है, dash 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 went wrong with yesterday game. तो पूछ रहा है कि मतलब कल के गेम के साथ गलत हुआ, तो गलत हुआ मतलब पूछ रहा है, पूछना चाह रहा है क्या गलत हुआ। तो क्या के लिए क्या होता है अंग्रेजी, वाट होता है, ठीक है। तो पहले आप ऑप्शन भी चेक कर सकते हो, वेयर वेंट रॉन्ग ये गलत हो जाएगा, कोई सेंस नहीं निकालता। यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन है वाट, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। What went wrong with yesterday game, कल का जो खेल था उसमें क्या गलत हुआ, क्या गलती हो गई उसमें, तो ये पूछना चाह रहा है, तो उसके लिए क्या हो जाएगा, वाट हो जाएगा। वेयर बेसिकली स्थान के लिए होता है, ठीक है, और व्हेन ये आपका क्या होता है, समय के लिए होता है, और हु किसी पर्सन के लिए होता है, वाट मतलब किसी घटना को, किसी कारण को जानने के लिए पूछा जा रहा है, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Change the verb took in the passive voice. तो टूक है, इसको क्या करना है, पैसिव वॉइस बनाना है। तो टूक भी बेसिकली आपका टेक का सेकेंड फॉर्म है। अब इसकी पैसिव वॉइस बनाते समय मतलब है किसी दूसरे के द्वारा। टूक क्या है बेसिकली आपका, ये पास्ट इंडिफिनिट का होता है, ठीक है। किसका है, पास्ट इंडिफिनिट का सेंटेंस है। तो पास्ट इंडिफिनिट जैसे हम बोलें कि मेरी पुस्तक, मैंने उसकी पुस्तक ली, I took his book, I took his book, मैंने उसकी पुस्तक ली। तो क्या है, प्रेजेंट सॉरी पास्ट इंडिफिनिट है। पास्ट इंडिफिनिट का जो हम पैसिव बनाते हैं तो किसमें बनता है, पास्ट कंटिन्यूअस में बनता है, ठीक है। लगभग आपका सॉरी कंटिन्यूअस में उसकी कंटिन्यूअस की वर्ब प्रयोग की जाती है, हेल्पिंग वर्ब प्रयोग की जाती है, ठीक है। तो जब पास्ट कंटिन्यूअस है तो उसको हमें पास्ट में ही बनाना है, तो उसके साथ वाज और वर लगता है, ठीक है। और वर्ब की फिर आपकी थर्ड फॉर्म आ जाती है। जब भी पैसिव वॉइस होगा तो सबसे पहले वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। अब यहाँ पर सेकेंड है, थर्ड आएगी, प्लस उसके साथ वाज वर लगेगा, चूंकि ये इंडिफिनिट है, पास्ट इंडिफिनिट है। तो ये क्या है, टूक है, तो इसके साथ वाज या वर दोनों भी हो सकता है। अब हमें पता नहीं है कि सब्जेक्ट क्या है, तो सब्जेक्ट अगर सिंगुलर होगा तो वाज टेकन हो जाएगा, अगर प्लूरल होगा तो वर टेकन हो जाएगा। इसलिए करेक्ट इसका उत्तर क्या हो जाएगा, वाज टेकन या वर टेकन, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यही टूक की जगह अगर क्या होता, टेक होता, टूक की जगह क्या होता, अगर यही टेक होता, क्या होता, T A K E, T A K E take होता। इसका हमें पैसिव बनाना होता तो क्या हो जाता, इज टेकन या आर टेकन. चूंकि ये क्या था, प्रेजेंट इंडेफिनिट था, तो इज और आर कंटिन्यूअस के यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब लग जाता, ठीक है। इज टेकन या आर टेकन हो जाता उसके साथ, ठीक है। एम भी हो सकता था, चूंकि क्या है ये आई के साथ प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Next question, complete the sentence with appropriate word. The plumber dash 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 the tap only now. तो बेसिकली ये अभी कंटिन्यूअस है, काम आपका जारी है, तो उस केस में क्या हो जाएगा, अभी है, प्लम्बर क्या है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर के साथ इज का प्रयोग होगा। और यहाँ पर टैप है तो, तो टैप को प्लम्बर क्या करेगा, फिट करेगा, और कंटिन्यूअस है तो आईएनजी फॉर्म लगेगा। तो ये हो जाएगा आपका option number three. Option number three में क्या है, is fitting, the plumber is fitting the tap only now. जो प्लम्बर है वो टैप को अभी फिट कर रहा है, अभी उसको फिट कर रहा है, तो प्लम्बर है, एक वचन है, इज लगेगा, और यहाँ चूंकि कंटिन्यूअस है, काम जारी है, तो उसमें आईएनजी फॉर्म लगेगी। फिट यहाँ पर गलत हो जाएगा चूंकि उसके साथ कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं। आर गलत है चूंकि ये प्लूरल के लिए प्रयोग होगा। वाज ये होगा जब आपका होता कि प्लम्बर ने पहले फिट कर दिया है, पास्ट टेंस में होता, तो वहाँ पर वाज का प्रयोग किया जाता, लेकिन काम अभी जारी है इसलिए किसका प्रयोग होगा, इज फिटिंग का यहाँ पर प्रयोग होगा। Next question, when you borrow a screwdriver from a trainee you should say. जब आप अपने किसी जो आपका साथ का प्रशिक्षण वाला प्रशिक्षार्थी है, कोई आपका जो साथ का ट्रेनी है, फ्रेंड है, उससे आपको मान लो एक स्क्रू ड्राइवर लेना है, ठीक है, तो स्क्रू ड्राइवर मांगने के लिए आप किस सेंटेंस का प्रयोग करोगे, किस प्रकार उससे स्क्रू ड्राइवर मांगोगे, यही यहाँ पर पूछा गया है। तो पहला है give me your screwdriver, तो इसका मतलब क्या हो गया, आप sorry give me your screwdriver, इसका मतलब क्या हो गया, आप उसे आदेश दे रहे हो कि अपना स्क्रू ड्राइवर हमें दे दो ना, आपको आदेश नहीं देना है। जब भी आप किसी से कोई चीज़ मांग रहे हो तो रिक्वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, can you give me your screwdriver, क्या आप अपना स्क्रू ड्राइवर मुझे दे सकते हैं, रिस्पेक्टफुल मैनर में आपको, ठीक है, पोलाइट वे में, अभी ऊपर हमने पढ़ा था, ठीक है, फॉर्मल, इनफॉर्मल, पोलाइट, इम्पोलाइट, तो पोलाइट वे में आपको रिक्वेस्ट करनी है उससे चीज़ को मांगने के लिए। तो can you give me your screwdriver, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। The screwdriver is nice गलत है। I take your screwdriver ये गलत है। बेसिकली ये, ये कब होता जब उसको इन्फॉर्म करना होता, बट इन्फॉर्म नहीं करना है, आपको मांग रहे हैं, तो उसके लिए क्या हो जाएगा, can you give me your screwdriver. Next question, magnificent, sharp, lengthy, bright are example of. यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं, मैग्निफिसेंट दिया गया है, शार्प है या लेंदी है, ब्राइट है, तो बेसिकली किसी चीज़ के बारे में बता रहे हैं कि कोई चीज़ मैग्निफिसेंट है या कोई शार्प है या लेंदी है या फिर ब्राइट है। जैसे मान लो हमें बताना है कोई चाकू है तो चाकू बहुत शार्प है या लेंदी है, जैसे स्पीच है या कोई बुक है बहुत लेंदी है, कोई स्टूडेंट है बहुत ब्राइट है, उसका फ्यूचर ब्राइट है। बेसिकली किसी चीज़ के बारे में वो डिस्क्राइब कर रहा है, तो इससे शब्दों, ऐसे शब्दों को हम क्या कहते हैं, डिस्क्राइबिंग वर्ड कहते हैं। जैसे आपका सेट थ्री में भी फर्स्ट ईयर के सेट थ्री में पूछा गया था, वहाँ पर एक डिस्क्राइबिंग, डिस्क्राइबिंग शब्द, तो वहाँ पर हॉट था, हॉट मतलब गर्म था। तो ऐसे मैग्निफिसेंट, शार्प, लेंदी, ब्राइट, ये सभी क्या हैं, डिस्क्राइबिंग वर्ड के एग्जाम्पल हो जाते हैं।
Next question, table, wire, socket, cable, hammer, nail, ये सभी क्या हैं? तो टेबल है, चाहे वायर है, चाहे सॉकेट है, चाहे केबल है, नेल है, बेसिकली है किसी एक वस्तु का नाम है, ठीक है, किसी एक वस्तु का है क्या है, नाम है, तो इसको हम क्या कहेंगे, नेमिंग वर्ड्स कहेंगे, ठीक है। क्या है ये, नेमिंग वर्ड्स हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नेमिंग वर्ड। नेक्स्ट चलते हैं, fix, measure, pull, lift, grind, mix, operate, ये सभी किसके एग्जाम्पल हैं? तो बेसिकली ये किसी ना किसी काम के बारे में संकेत करते हैं, किसी कार्य के बारे में संकेत करते हैं, कोई ना कोई एक्शन बताते हैं, इसलिए इसको क्या कहते हैं हम, एक्शन वर्ड कहते हैं। क्या कहते हैं, एक्शन वर्ड कहते हैं। फिक्स, इस चीज़ को फिक्स करना है, मेजर करना है, जॉब के साइज को मेजर करना है, बॉक्स को पुल करना है, इस लोड को लिफ्ट करना है, इस चीजल को ग्राइंड करना है, ठीक है, यहाँ पर सोल्यूबल ऑयल को वाटर में मिक्स करना है, ड्रिलिंग मशीन को ऑपरेट करना है। तो यहाँ पर क्या है, सभी में कोई ना कोई एक्शन है, कोई काम हो रहा है, तो इसे हम क्या कह रहे हैं, एक्शन वर्ड के नाम से जानते हैं। Next question, comma, full stop, question mark, ये सभी किसके एग्जाम्पल हैं? Option design, next paragraph, formal communication या पंक्चुएशन मार्क। तो किसके एग्जाम्पल हैं? ये सभी क्या हैं, पंक्चुएशन मार्क हैं। इससे हमें सेंटेंस का जो फ्लो होता है उसका पता चलता है। तो कामा हो गया, फुल स्टॉप हो गया, क्वेश्चन मार्क हो गया, ये सभी क्या है, पंक्चुएशन मार्क के अंतर्गत आते हैं। Next question, when you start a discussion on a topic what do you say. जब आप किसी टॉपिक पे कोई डिस्कशन स्टार्ट करते हैं तो आपको क्या कहना चाहिए या आप क्या कहते हैं, ये यहाँ पर पूछा गया है। ऑप्शन है let you start, let me say, let us discuss या let us finish. तो अभी आप क्या कर रहे हैं, टॉपिक पे डिस्कशन स्टार्ट करने वाले हैं, तो आप क्या कहेंगे, let us discuss, हमें डिस्कस करना चाहिए। जब डिस्कशन पूरा हो जाएगा तो वहाँ पर क्या कहेंगे, let us finish, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What do you say when you politely disagree. मान लीजिए किसी बात पर डिस्कशन चल रहा है, आप किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक या पॉइंट पर एग्री नहीं करते हैं, डिसएग्री करते हैं, आप उसे संतुष्ट नहीं हैं, तो पोलाइटली आपको रिस्पेक्टफुल मैनर में कैसे उसको मना करेंगे कि हम इस बात से एग्री नहीं करते हैं, डिसएग्री हैं। ऑप्शन है I am afraid I have to disagree, you are wrong, I am right, he is right. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जो पोलाइट वे है वो है I am afraid I have to disagree, मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ, ठीक है। यू आर रॉन्ग, तुम गलत हो, I am right, मैं सही हूँ, ही इज़ राइट, वो सही है। तो एक करेक्ट, करेक्ट उसका मतलब माइनर नहीं है डिसएग्री करने का। डिसएग्री करने का सही माइनर है I am afraid, मैं मतलब सहमत दुखी हूँ या मतलब नहीं संतुष्ट हूँ इससे।
I have to disagree, मुझे मतलब इससे असंतुष्ट होना पड़ेगा। Next question, you are requested to complete the given assignment by Monday, this is an example of. तो यहाँ पर एक शब्द दिया गया है रिक्वेस्टेड, यू आर रिक्वेस्टेड, यहाँ पर आपसे कोई क्या कर रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है, तो इसलिए किस प्रकार का सेंटेंस हो जाएगा, तो ये आपका बेसिकली फॉर्मल कम्युनिकेशन के अंतर्गत आ जाएगा। किसमें, क्योंकि देखो प्रॉपर यहाँ पर ग्रामर वगैरह का प्रयोग किया गया है, प्रॉपर यहाँ पर सेंटेंस का प्रयोग किया गया है। कह रहा है यू आर रिक्वेस्टेड, आपसे अनुरोध किया जाता है to complete the given assignment, इस असाइनमेंट को कंप्लीट करने के लिए बाय मंडे, सोमवार तक। तो ये बेसिकली किसका एग्जाम्पल है, तो ये आपका एग्जाम्पल है फॉर्मल कम्युनिकेशन का, ठीक है। फॉर्मल कम्युनिकेशन में इसी प्रकार से कम्युनिकेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे कि आपको पता है कम्युनिकेशन फॉर्मल हो गया, इनफॉर्मल, पोलाइट और इम्पोलाइट, तो ये फॉर्मल का उदाहरण है। Next, gestures, facial explanation, eye contact are example of. Gesture और जो फेशियल एक्सप्रेशन है उसकी मतलब चेहरे की बनावट से, आई कॉन्टैक्ट, आई कॉन्टैक्ट के द्वारा आप किसी बातों को मतलब कहते हैं, तो ये किसका एग्जाम्पल है, तो ये सभी आपका एग्जाम्पल है नॉन वर्बल का। किसका एग्जाम्पल है, नॉन वर्बल। वर्बल का मतलब हो गया आप कोई चीज़ बातचीत कर रहे हैं, बातों के माध्यम से, शब्दों के माध्यम से कम्युनिकेट करें। नॉन वर्बल मतलब आपको देख कर कोई चीज़ समझ ले, ठीक है, इशारों इशारों में जिसे कहते हैं बात करना, आई कॉन्टैक्ट, फेशियल एक्सप्लेनेशन से। कोई मान लो गुस्सा है तो उसके फेस एक्सप्रेशन से आपको पता लग जाएगा ये गुस्सा है। कोई मतलब बहुत खुशी है या दुखी है तो उसके फेशियल एक्सप्रेशन से या उसके गेस्चर से आपको चीज़ें पता लग जाती हैं। तो सभी किसके अंतर्गत आती हैं, non formal communication, non verbal communication के अंतर्गत आती हैं। वर्बल मतलब सीधा आप बात करके कहेंगे, ओरल मतलब मौखिक रूप से हो गया, उसका कोई लिखित नहीं है। और रिटर्न क्या हो गया, किसी भी कम्युनिकेशन को आप रिटर्न लिख कर बातचीत करते हैं तो रिटर्न कम्युनिकेशन, जैसे आप व्हाट्सअप चैटिंग करते हो तो किसका हो गया वो रिटर्न कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल हो गया, ठीक। Next question, complete the sentence with suitable describing word. यहाँ पर सेंटेंस को कंप्लीट करना है, प्रॉपर डिस्क्राइबिंग वर्ड लेना है जो आप चीज़ को क्या करे उसके बारे में बताए। तो द एरिया इज, जो ये क्षेत्र है, dash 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 as the house in it cost a lot of money. यहाँ पर जो हाउस है बेसिकली उसका मतलब जो पैसा है बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये एरिया क्या हो जाएगा, तो पैसा बहुत ज़्यादा है इसलिए एरिया क्या हो जाएगा, एक्सपेंसिव हो जाएगा, बहुत महंगा हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, द एरिया इज एक्सपेंसिव, जो ये क्षेत्र है काफ़ी महंगा है। एज जैसा कि द हाउसेस इन इट, जो यहाँ पर घर बने हुए हैं, cost a lot of money, बहुत महंगे हैं, बहुत ज़्यादा उसके कीमत है, तो इसलिए एरिया क्या है, महंगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, complete the sentence with suitable describing word. यहाँ भी आपको डिस्क्राइबिंग वर्ड के द्वारा सेंटेंस को कंप्लीट करना है। क्वेश्चन क्या है, the road is in my town are in dash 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 condition.
The road in my town, जो मेरे शहर में रोड बने हुए हैं, इन कंडीशन, किस कंडीशन में है? पहला हो गया गुड कंडीशन में, एक्सपेंसिव में, ब्यूटीफुल या सेफ। तो कंडीशन को क्या बताएगा? गुड और बैड बताएगा। रोड की कंडीशन या तो गुड हो सकती है या फिर बैड हो सकती है। तो यहाँ पर सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? गुड हो जाएगा। The road in my town are in good condition, मेरे शहर में जो सड़कें हैं वो अच्छी स्थिति में है, तो इसका उत्तर हो जाएगा गुड। एक्सपेंसिव बेसिकली किसी महंगे के बारे में बात, जैसे ऊपर वाला हो गया, ब्यूटीफुल किसी वस्तु के बारे में हो गया, सेफ कोई सुरक्षित है उसके बारे में हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Complete the sentence with suitable describing word. यहाँ भी आपको डिस्क्राइबिंग वर्ड के बारे में ही पूछा गया है। ऑप्शन क्या है? There is a dash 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 garden with lovely flower. तो यहाँ पर गार्डन है जो कि उसमें क्या है, जो बगीचा है उसमें फूल हैं, मतलब खूब अच्छे अच्छे फूल हैं। तो फूल अच्छे हैं तो गार्डन भी क्या होगा आपका, काफ़ी अच्छा होगा। तो इसलिए क्या हो जाएगा, there is a beautiful garden. ठीक है, इसके लिए क्या हो जाएगा सही शब्द, इसके लिए सही शब्द हो जाएगा beautiful. There is a beautiful garden with the lovely flower, मतलब वहां पर एक सुंदर बगीचा है जिसमें बहुत अच्छे अच्छे फूल हैं। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Complete the sentence with describing word. यहाँ भी आपको डिस्क्राइबिंग वर्ड ही डालना है। ऑप्शन क्या है? There is a dash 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 playground near to our house. Basically playground है तो प्ले ग्राउंड के बारे में क्या बताएगा? ग्राउंड या तो छोटा होगा या फिर ग्राउंड क्या होगा, बड़ा होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पर आपको ऑप्शन में बिग मिल जा रहा है, बड़ा मिल जा रहा है। तो there is a big ground, there is a big playground near to our house. तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बिग। हमारे घर के पास में एक बड़ा खेल का मैदान है। There is a big playground near our house. तो इसका करेक्ट आंसर बिग हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो इस सेट वन का लास्ट क्वेश्चन है, इसमें भी आपको डिस्क्राइबिंग वर्ड के द्वारा फिलअप करना है। यहाँ पर पूछा गया there are dash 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 apartments in my neighbourhood. मेरे पड़ोस में किस प्रकार के अपार्टमेंट्स हैं? तो अपार्टमेंट क्या होते हैं, काफ़ी विशाल होते हैं, काफ़ी बड़े बड़े अपार्टमेंट होते हैं। तो यहाँ पर एक्सपेंसिव, ब्यूटीफुल, गुड या स्पेसियस, स्पेसियस, तो ये क्या हो जाएगा, स्पेसियस इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, जिसका मतलब होता है विशाल, काफ़ी बड़े बड़े। तो there are spacious apartments in my neighbourhood, हमारे बगल में काफ़ी बड़े बड़े विशाल यहाँ पर अपार्टमेंट बने हुए हैं। तो ये थे बेसिकली आज के सेट वन जो भी fitter 2nd Year का सेट वन है उसके 75 क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किया। आशा करते हैं सारे क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। अगर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आया है तो उसको आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या टेलीग्राम पर लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का, उसको ज्वाइन करके वहाँ पर चैनल पे आप डिस्कस कर सकते हो। वहाँ पर और सारे आपके फ्रेंड्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ जो पीडीएफ होती हैं इंपॉर्टेंट और सारे क्लास की, उस पीडीएफ को भी आप वहाँ से एक्सेस कर सकते हो। ठीक है, और पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन बटन को दबाइएगा जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और हमारे उत्साहवर्धन के लिए वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने फ्रेंड के बीच शेयर करें जिससे जो ये मेहनत है इसको मतलब अच्छे से यूटिलाइज किया जा सके, सबके भलाई के लिए इसको उपयोग किया जा सके। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a good day, best of luck. आप लोग अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। Thanks for watching.